हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं सभी अच्छे होंगे। तो आज हम लोग नाइन्थ क्लास का यानी बिहार बोर्ड के नाइन्थ क्लास का जो भूगोल है, ज्योग्राफी है, उसको हम लोग पढ़ेंगे। लोग शुरू करते हैं पहले नंबर यहाँ से, जिसका नाम है स्थिति एवं विस्तार। और लास्ट तक बने रहिएगा क्योंकि लास्ट में एक छोटी सी आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, एक आपसे सजेशन लेना है, वो जरूर बताइएगा। तो यहाँ पर देखिएगा, सबसे पहला लाइन देखिएगा तो क्या लिखा हुआ है, बिहार में स्थित वैशाली विश्व का पहला गणराज्य है। यानी कि पहली दुनिया में कहीं भी सबसे पहले अगर गणराज्य लागू हुआ था तो हमारी धरती बिहार थी, जहां पर सबसे पहले गणराज्य लागू हुआ। नेक्स्ट लिखा हुआ है कि विश्व में भारत एकमात्र देश है जिसका नाम एक महासागर के नाम पर पड़ा। मतलब क्या है कि जितने भी महासागर है वो किसी भी देश के नाम पर नहीं पड़ा हुआ, लेकिन हमारा देश भारत ही के नाम पर महासागर का नाम हिंद महासागर पड़ा हुआ है। यानी एकमात्र महासागर जो हिंद महासागर जो किसी देश के नाम पर पड़ा है, यानी हिंदुस्तान के नाम पर पड़ा हुआ है। नेक्स्ट देखेंगे तो लिखा हुआ है स्थिति। स्थिति मतलब कि इसका अक्षांशीय और देशांतरी विस्तार किधर से किधर तक है। तो लिखा हुआ है यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, इसके मुख्य भूभाग से आठ डिग्री चार मिनट उत्तर से सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तर अक्षांश है तथा अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्व से लेकर संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर है। ध्यान देने वाली बात क्या है कि दोनों साइड में उत्तर लिखा है और यहाँ दोनों में पूरब लिखा है। अब कभी कभी क्या होता है कि बहुत सारे लोगों को कन्फ्यूजन हो जाता है, उसको समझते हुए क्यों कन्फ्यूजन होता है। सिंपल समझिए, मान के चलिए कि ये हो गया, ये हो गया ग्लोब, क्या हो गया, ग्लोब हो गया। अब ये ग्लोब के बीचों बीच से जो रेखा गुजरी इसको बोलते हैं हम लोग जीरो डिग्री अक्षांश रेखा, या इसी के नाम है विषुवत रेखा, या इसी के नाम है भूमध्य रेखा। तीनों नाम एक ही हो गया, ठीक है। इंग्लिश में बोलते हैं इसी को इक्वेटर लाइन। अब इसके ऊपर में जाएंगे ना तो नॉर्थ साइड हो जाएगा और नीचे आएंगे तो साउथ हो जाएगा, क्योंकि मैप में हमेशा उत्तर दिशा ऊपर होता है और दक्षिण दिशा हमेशा नीचे होता है। तो याद रखिएगा, ऊपर जाएंगे तो क्या हो गया, उत्तर हो गया, और नीचे आएंगे तो दक्षिण। अब ये बताइए आप लोग, ये ऊपर साइड में जा रहा है, ये वाला भाग बोला जाए तो ये क्या हो जाएगा, गोला का आधा भाग। ये पूरा अगर गोला मान लेते तो गोले का आधा भाग हुआ कि नहीं हुआ। उसी तरह नीचे आ जाएंगे तो ये क्या होगा, गोले के आधा भाग हुआ। अब ऊपर वाले को यानी नॉर्थ साइड को बोलते हैं उत्तरी गोलार्ध, क्या बोलते हैं, उत्तरी गोलार्ध, यानी गोले का आधा भाग। नीचे वाले को बोलते हैं दक्षिणी गोलार्ध, यानी दक्षिण का, दक्षिण साइड में गोले का आधा भाग। अब हमारा जो भारत है ना, और एक और बात समझिए, एक और चीज़ समझिए। अब इसके बीचों बीच में अगर ये इस लाइन को बोलते हैं देशांतर रेखा, क्या बोलते हैं इसको, बोलते हैं देशांतर रेखा, जीरो डिग्री देशांतर रेखा। अगर ये जीरो डिग्री देशांतर रेखा को मान लिया जाए तो इस साइड में हो जाएगा पश्चिम दिशा और इस साइड में हो जाएगा पूरब दिशा। क्या हो जाएगा, इधर होता है ईस्ट यानी पूरब और इधर होता है वेस्ट यानी पश्चिम दिशा। अब जो है ना, इसके इस साइड में आएंगे तो बोला जाएगा पूर्वी गोलार्ध और इस साइड में जाएंगे तो बोला जाएगा पश्चिमी गोलार्ध, ठीक है। इस, इस देशांतर रेखा के हिसाब से देखा जाए, यानी कि अक्षांश रेखा के हिसाब से देखा गया तो ऊपर वाला तो उत्तरी गोलार्ध और नीचे दक्षिणी गोलार्ध, और देशांतर रेखा के हिसाब से देखा गया तो ये पूर्वी गोलार्ध और ये पश्चिमी गोलार्ध। अब ध्यान से समझिए, अब हमारा जो भारत है ना, एक्चुअली में भारत हम लोग का यहाँ है, अब आपको डायरेक्शन के हिसाब से बताइए, ये उत्तर साइड में दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? उत, यानी उत्तरी गोलार्ध में दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? भारत है उत्तरी गोलार्ध में, यानी भारत में जितनी भी अक्षांश रेखाएं होगी सब सब के सब कहलाएगा उत्तरी अक्षांश, चाहे वो जितना शुरू हो जितना पर खत्म हो, सब के सब क्या कहलाएगा? उत्तरी अक्षांश कहलाएगा। उसी तरह भारत जो है ये पूरब साइड में दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? तो भारत में जितनी भी देशांतर रेखाएं होगी वो सब के सब पूर्वी देशांतर कहलाएगा, चाहे जितना से भी शुरू हो जितना भी खत्म हो। समझ आ गया आप लोगों को? वही इसीलिए लिखा रहता है कि आठ डिग्री चार मिनट नॉर्थ से यानी उत्तर से ही, क्योंकि ये ग्लोब की बात कर रहा है, भारत का दिशा से मतलब नहीं है, अक्षांश ग्लोब से बात कर रहा है। तो ग्लोब के हिसाब से आठ डिग्री चार मिनट से लेकर सैंतीस डिग्री छः मिनट तक उत्तर साइड में ही है। और वही देशांतर रेखा अड़सठ डिग्री सात मिनट पूरब से संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूरब तक ही है, यानी दोनों पूरब में है। अब यहाँ छः डिग्री चार मिनट क्या है, तो याद रखिए जो भारत हम लोग का ये मुख्य भूमिका से यानी मुख्य भूभाग से आठ डिग्री चार मिनट शुरू होता है, लेकिन भारत के बगल में हम लोग का अंडमान और निकोबार, निकोबार थोड़ा सा नीचे है भारत के मुख्य भूमि से, तो ये हो जाता है छः डिग्री चार मिनट, छः डिग्री क्या होता है चार मिनट, ठीक है। इसीलिए भारत का मुख्य भूभाग से कहेगा तो आठ डिग्री चार मिनट, लेकिन भारत का ही ये भाग है अंडमान निकोबार, है कि नहीं है, तो वो छः डिग्री चार मिनट से हो जाएगा। समझ आ गया। उसके बाद लिखा है कि इसकी जो दक्षिणी बिंदु है यानी कि सबसे नीचे वाले बिंदु है, ध्यान से कि दो बिंदु बोला जाएगा, एक तो बोला जाएगा कि भारत की दक्षिणी बिंदु और एक बोला जाएगा कि भारत की सबसे दक्षिणी बिंदु, दक्षिणतम के दक्षिणतम यानी सबसे दक्षिणी, तो सबसे दक्षिणी ये आ जाएगा। इसका नाम है इंदिरा पॉइंट या पिगमेलियन पॉइंट, ठीक है, या पार्सन पॉइंट, तीन नाम दिया है एनसीईआरटी में, सिर्फ यहाँ पर दिया है इंदिरा पॉइंट, लेकिन एनसीईआरटी में तीन तीन नाम दिया हुआ है। लेकिन ये वाला बोलेगा, कहेगा कि भारत के मुख्य भूमि का सबसे दक्षिणी बिंदु, तो उसका नाम है कन्याकुमारी, या इसी का नाम है कुमारी अंतरीप। अंतरीप किसे कहते हैं? तो अंतरीप यानी जिसके तीन तरफ पानी है उसको अंतरीप, यानी जिसको प्रायद्वीप सुने होंगे आप लोग, प्रायद्वीप किसे बोलते हैं? जिसके तीन तरफ पानी उसको प्रायद्वीप बोलते हैं। बड़का भाग को, यानी बड़ा भाग हो और इसके तीनों तरफ पानी हो तो प्रायद्वीप, और उसी बड़का भागवा के छोटका नीचे कोना वाला जो होगा ना उसको बोलेंगे अंतरीप। सिंपल, आगे समझाऊंगा इसको, डिटेल समझाऊंगा, बस इतना समझ लीजिए। ये समझ आ गया। भारत के बीचों बीच से जो गुजरी उसको क्या बोलते हैं लोग? उसको बोलते हैं लोग कर्क रेखा, है ना, यानी साढ़े तेईस डिग्री कर्क रेखा पर। आगे आपको समझ आएगा सारी चीज़ों को डिटेल से मैप से समझाया जाएगा, ठीक है। यहाँ तक आप समझ गए, ये समझ आ गया। आगे आइए, इस मैप में समझते और थोड़ा डिटेल से। यहाँ आइए, यहाँ लिखा हुआ है कि भारत का दो मुख्य भूमि है, मुख्य भूमि मतलब इसे सटा हुआ रहना चाहिए, अलग नहीं होना चाहिए, और ये है अलग, मुख्य भूमि से अलग हटके, यानी कि अंडमान निकोबार जो हम लोग का द्वीप है, तो ये द्वीप को देखा जाएगा तो छः डिग्री चार मिनट से है, और वही मुख्य भूमि देखा जाएगा तो आठ डिग्री चार मिनट है, और निकला कहाँ है तो सैंतीस डिग्री छः मिनट, कहाँ से निकला है तो सैंतीस डिग्री छः मिनट, ठीक है, सैंतीस डिग्री छः मिनट में निकला है, आठ डिग्री चार मिनट से आया हुआ है। और देशांतर देखा जाएगा तो अड़सठ डिग्री सात मिनट से लेकर संतानवे डिग्री पच्चीस। भारत के बीचों बीच से जो रेखा गुजरी उसको बोलते हैं हम लोग कर्क रेखा, और ये आठ राज्यों से गुजरती है। कौन कौन? तो गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, उसके बाद से पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम।
समझ आ गया आप लोग को। और ये कर्क रेखा भारत को दो बराबर भागों में बांट सकती है, यानी बीचों बीच से गुजरी हुई है, ठीक है। और इसमें क्या दिया है कि इसे नॉर्थ से साउथ की तरफ जा रहा है तो तीन हज़ार दो सौ चौदह किलोमीटर की दूरी तय करेंगे। और वही वेस्ट टू ईस्ट यानी पूरब से पश्चिम जाएंगे तो कित-, कितना किलोमीटर होगा, तो दो हज़ार नौ सौ तैंतीस किलोमीटर की दूरी है। और इसमें दिया हुआ कि ये है भारत का बीचों बीच की समय रेखा, क्या बोलते हैं इसको, समय रेखा बोलते हैं, क्या बोलते हैं, समय रेखा, जो साढ़े बिरासी डिग्री पे, क्योंकि अड़सठ और संतानवे को बीचों बीच की रेखा निकालेंगे तो वो आ जाएगा साढ़े बिरासी डिग्री, ठीक है। अब ये जो साढ़े बिरासी डिग्री वाली रेखा है ये भारत के पांच राज्यों से गुजरता है। कौन कौन, तो उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, उसके बाद छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश से गुजरा हुआ है, पांच राज्यों से गुजरा हुआ है। तीसरा और इसमें क्या जान सकते हैं लोग, इसके ये पश्चिम साइड में अरब सागर, पूरब साइड में बंगाली खाड़ी और नीचे हिंद महासागर है, ये तो समझ आ गया। उसके बाद क्वेश्चन पूछता है कि भारत का अगर देखा जाए कि सबसे ज़्यादा सीमा रेखा कौन देश लगाता है, तो बांग्लादेश। याद रखिएगा बांग्लादेश से सबसे ज़्यादा बॉर्डर लाइन है, कितना है तो चार हज़ार छियानवे किलोमीटर है, कितना है तो चार हज़ार छियानवे किलोमीटर बॉर्डर लाइन लगाता है, किससे, बांग्लादेश से। उसके बाद अगर क्वेश्चन पूछे कि भारत का, भारत का तटीय सीमा रेखा सबसे ज़्यादा किसका है, तो याद रखिएगा तटीय सीमा रेखा जो है वह है गुजरात का। किसका, तो गुजरात का तटीय सीमा रेखा, यानी सबसे ज़्यादा तट जो है वो गुजरात के पास में है। सबसे बड़ा राज्य पूछा जाए तो राजस्थान, सबसे छोटा राज्य पूछा जाए तो गोवा। आगे आइए और जितना भी चीज़ मिलेगा उसको बताते चलेंगे लोग। यहाँ देखेंगे तो लिखा हुआ है कि भारत का जो क्षेत्रफल है वो बत्तीस दशमलव आठ लाख वर्ग किलोमीटर फैला हुआ है, लेकिन पूरा पूछ दे तो कितना होगा, बत्तीस सतासी है ना, बत्तीस लाख सतासी सतासी हज़ार है ना दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर फैला है, बत्तीस लाख सतासी हज़ार दो सौ तिरसठ किलोमीटर फैला हुआ है, ठीक है, याद रखिएगा, शायद एग्जैक्ट इतना ही होना चाहिए, बत्तीस लाख सतासी हज़ार दो सौ तिरसठ किलोमीटर में किलोमीटर वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ भारत की क्षेत्रफल है। जो पूरी दुनिया कितना है तो पूरी दुनिया का दो दशमलव चार प्रतिशत है, कितना भैया, तो दो दशमलव चार परसेंट पूरी दुनिया का। आगे आ जाइए, यहाँ लिखा है कि इसकी स्थलीय सीमा रेखा जो है पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर। इसका मतलब क्या है कि जो ऊपर ज़मीनी ज़मीनी रास्ता ऐसे घूमेंगे ना पूरा पूरा, तो पूरा ज़मीनी रास्ता घूमेंगे तो पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर की दूरी तय करेंगे, कुल कितनी हो जाएगी पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर की दूरी। और वही जो उसका तटीय सीमा रेखा है वो कितना है, इकसठ सौ किलोमीटर, कितना भैया इकसठ सौ किलोमीटर। यहाँ मतलब कहने की कोशिश क्या कर रहा है कि मान के चलिए कि यहाँ से आप चलना शुरू किया और ऐसे चलते चलते पूरा ऐसे घूम लिए, तो पूरा घूम के ज़मीनी ज़मीन पूरा घूमे तो कितना किलोमीटर हुआ, पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर हुआ, कितना हुआ पंद्रह हज़ार दो सौ। अब वो तट रेखा से घूमना शुरू किए, इसे तटीय रेखा से घूमना शुरू किए, नाव ले लिए तट रेखा से घूम रहे तो कितना हो गया इकसठ सौ किलोमीटर। लेकिन अंडमान निकोबार भी तो तटीय रेखा है, यहाँ लक्षद्वीप भी तटीय रेखा है, इन दोनों को मिला देंगे तो टोटल मिला के हो जाएगा पचहत्तर सोलह दशमलव छः किलोमीटर। कितना होता है पचहत्तर सोलह दशमलव छः किलोमीटर। अब ये पचहत्तर का दुगुना होता है पंद्रह, यानी कि साढ़े सात के दुगुना पंद्रह होगा, ये पचहत्तर सौ है, ये पंद्रह हज़ार है, ठीक है, है ना। तो ये दुगुना है, यानी कि वो 1500 किलोमीटर है, तो ये कितना है, है ना, ये पंद्रह हज़ार किलोमीटर है, तो ये कितना है, है ना, सात हज़ार पाँच सौ सोलह दशमलव छः किलोमीटर, और ये है पंद्रह हज़ार दो सौ। इसका मतलब बताने की मैं क्या कोशिश कर रहा हूँ, इसका मतलब क्या है कि इससे जो है दुगुना है, यानी कि जलीय सीमा रेखा से स्थलीय सीमा रेखा कितनी है, तो दुगुनी है, याद रखिएगा। आगे जी लो, यहाँ लिखा है कि विश्व के सात बड़े देश क्या है, तो विश्व के सात बड़े देश जिसमें सातवें नंबर पर अपना भारत है। अब ये सातों बड़े देश का नाम याद कर लीजिए क्योंकि किताब में दिया है तो क्वेश्चन पूछने की संभावना बन सकती है। एक नंबर में रूस, दूसरा कनाडा, तीसरा चीन, यूएसए, ब्राज़ील, ऑस्ट्रेलिया और भारत। अब इसको याद कैसे करेंगे, इसका एक छोटा सा ट्रिक है, याद कर लीजिएगा। रुक, रुक चीन, क्या याद कीजिएगा, रुक के चीन है ना, यूएसए, यूएसए रुक चीन, यूएसए, यूएसए क्या तो बड़ा, यूएसए बड़ा है ना। उसके बाद क्या आ रहा है, कौन जी आ रहा है, आ रहा है भारत, ठीक है। तो रुक चीन यूएसए बड़ा आ रहा है भारत, तो रुक से रूस से रूस, क से कनाडा, चीन से चीन, यूएसए से अमेरिका, बड़ा से याद रखिएगा ब्राज़ील, और उसके बाद से आ रहा से ऑस्ट्रेलिया और भारत, ठीक है। रहा को हटा दीजिएगा, आ आ से सिर्फ याद रखिएगा ऑस्ट्रेलिया और भारत। इस तरह ये हो जाएगा सातों बड़े देश, इसको याद कर लीजिएगा। उसके बाद लिखा है क्या कि भारत मोटे तौर पर क्या है, त्रिभुजाकार है, लेकिन एनसीईआरटी में दिया है भारत जो है चतुष्फलकीय है, क्या है, चतुष्फलकीय, और इसमें दिया है त्रिभुजाकार है। उत्तर भाग चौड़ा है और दक्षिण भाग 22 डिग्री के बाद पतला होते जा रहा है। इसका मतलब कहाँ से पतला हो रहा है, इसको देख लेते चलो यहाँ जी। मतलब क्या है, कह रहा है क्या कि इसका उत्तरी भाग यानी कि उत्तर वाला भाग, मान के चलिए कि ये कर कर का अगर बीचों बीच से गुजरी है तो ऊपर वाला भाग क्या है, चौड़ा है, तो ऊपर वाला भाग चौड़ा बिल्कुल है, नीचे वाला भाग जो है पतला होते जा रहा है, ठीक है, और दक्षिण भाग क्या है, पतला है। अब कह रहा है कि कहाँ से पतला हो रहा है, वो बता रहा है कहाँ से, बाईस डिग्री से। तो मान के चलिए ये जो लाइन था वो कितना है, तेईस डिग्री है, ठीक है। ये लाइन जो है कर्क रेखा यानी कर्क रेखा वाला ये लाइन जो है तेईस डिग्री, उसके नीचे ध्यान से देखेंगे तो ये वाला लाइन है जी, मान के चलिए यहाँ से ये लाइन जो है, अब यहाँ से नीचे आएंगे तो लगातार पतला होते जा रहा है, क्या हो रहा है, पतला होते जा रहा है, लगातार घटते जा रहा है भारत की मतलब ऊपर चौड़ा था, यहाँ पतला होते जा रहा है। तो ये जो रेखा है ना, ये बाईस डिग्री अक्षांश है, क्या है, तो बाईस डिग्री अक्षांश, ठीक है, ये बाईस डिग्री अक्षांश वाला है। तो वही कह रहा है कि बाईस डिग्री अक्षांश के बाद क्या होता है, भारत जो है नीचे की तरफ पतला होते जाता है, किधर गया, पतला होते गया, आ गया जी। यहाँ देखेंगे तो लिखा हुआ है कि अंतरीप का रूप धारण कर लेता। अंतरीप क्या है, मतलब नीचे आते आते पतला होते होते अंतरीप, यानी ये जो भारत ऐसे आके नीचे कोना हो गया, इसको बोलते हैं अंतरीप। अब अंतरीप मतलब क्या होता है कि वैसा छोटा सा वो जगह जिसको तीन तरफ पानी हो, क्या कहलाएगा, अंतरीप कहलाएगा। और वो बड़ा वाला भाग होगा क्या बोलेंगे, प्रायद्वीप। याद रखिए जिस भी भूभाग के तीन तरफ पानी होगा उसको बोलेंगे प्रायद्वीप, और जहाँ जहाँ प्रायद्वीप होगा वहाँ वहाँ अंतरीप होगा। यानी बड़का भगवा को प्रायद्वीप और ओकरे छोटका भगवा को क्या बोलेंगे, नीचे वाला कोनवा को अंतरीप बोलेंगे। क्या बोलेंगे, अंतरीप बोलेंगे, याद रखिएगा। आज आज तो हम लोग का जो भारत का जो अंतरीप है उसका क्या नाम है, तो उसका अंतरीप का नाम है कुमारी अंतरीप या कन्याकुमारी, कुमारी अंतरीप या कन्याकुमारी। याद रखिएगा भारत का जो अंतरीप है उसका नाम है कुमारी अंतरीप या कन्याकुमारी अंतरीप। उसी तरह आप लोग पढ़े होंगे लोग, ये क्या बोलते हैं, हिस्ट्री में, इतिहास में पढ़े होंगे लोग कि जो, जो ये अफ्रीका है, अफ्रीका जो कॉन्टिनेंट है, अफ्रीका कॉन्टिनेंट का जो नीचे वाला भाग है, इसका नाम था उत्तर मासा अंतरीप। उत्तर मासा, उत्तर मासा अंतरीप, जहाँ से इंग्लिश में केप ऑफ गुड होप, जहाँ से बार्थोलोम्यू डियाज जगह खोजा था और वहाँ से वास्को डी गामा भारत की तरफ पहुँचा, तो उसको भी अंतरीप बोला जाता है, क्योंकि कोई भी भूभाग जिसके चिन्ह तीन तरफ से पानी हो तो बड़ा रहेगा तो प्रायद्वीप, और उसी का छोटा भाग को अंतरीप कहेंगे। यहाँ का रहेगा कि अक्षांशीय और देशांतरीय विस्तार में तीस डिग्री का अंतर है। क्यों? क्योंकि ध्यान से देखते हैं तो आठ डिग्री से शुरू हुआ है और सैंतीस डिग्री तक निकल गया है, ठीक है। तो एग्जैक्ट जो है लगभग देखा जाएगा तो उनतीस दशमलव समथिंग यानी कि तीस डिग्री का अंतर है। वही अड़सठ डिग्री से इधर शुरू हुआ है और संतानवे डिग्री निकला है, तो इस इधर भी तीस डिग्री का अंतर है, यानी कि अक्षांश भी, अक्षांश की भी भारत से जो तीस डिग्री गुजरी हुई है, यानी कि लगभग लगभग तीस रेखाएं गुजरी है भारत से, और देशांतर भी तीस रेखाएं गुजरी है, इसीलिए ना तीस डिग्री हो गया। आगे जी, भारत में अरुणाचल प्रदेश में कक्ष के बीच स्थानीय समय में दो घंटे का अंतर होता है। दो घंटे का अंतर कैसे हो जाता है? तो जो बीचों बीच की जो रेखा गुजरी है ना, ये है साढ़े बिरासी डिग्री। कितना है? साढ़े बिरासी डिग्री। अब इस साढ़े बिरासी डिग्री से इधर बढ़ेंगे और इधर बढ़ेंगे तो इधर कितना हो जाएगा? पंद्रह गो रेखा हो जाएगा, और इधर भी पंद्रह गो रेखा हो जाएगा, तभी ना टोटल मिलाकर तीस गो रेखा है। एक रेखा को पार करने में यानी एक डिग्री से दूसरे डिग्री तक सूरज को जाने में चार मिनट लगता है। कितना लगता है भैया? चार मिनट। तो पंद्रह डिग्री पार करने में सूरज कितना लगेगा? सूरज को समय लगेगा एक घंटा, पंद्रह चौका साठ यानी एक घंटा। अब सूरज तो बीच में तो उगेगा नहीं, सूरज निकलता है कहाँ से? पूरब साइड से। कहाँ से निकलता है? पूरब साइड से। एक मतलब क्या है, सूरज पहले यहाँ दिखता है, उसके एक घंटे बाद ये कि बीचों बीच के जो समय रेखा वहाँ आता है, और उसके एक घंटे बाद यहाँ पहुँचता है। अब इसमें क्या है ना, सबसे पहले पड़ता है अरुणाचल प्रदेश, तो सूरज सबसे पहले अरुणाचल प्रदेश में दिख गया। बीचों बीच के जो बोल रहा हूँ कि जो बीचों बीच की जो रेखा है, जिसको हम लोग भारतीय समय रेखा या साढ़े बिरासी डिग्री वाले देशांतर रेखा कहते हैं, वहाँ पहुँचते कितना देर बाद? एक घंटे बाद। कितना देर बाद? एक घंटा। कारण क्या? क्योंकि एक डिग्री पहुँचने में चार मिनट, तो यहाँ से यहाँ तक के बीच की दूरी है पंद्रह डिग्री, तो कितना मिनट हो गया? साठ मिनट, यानी एक घंटा हो गया। अब इससे इधर जाने में यानी गुजरात तक पहुँचने में एक घंटा और लग जाता है, क्योंकि इधर भी पंद्रह डिग्री का अंतर है, समझ गए ना। अतः कहा जा सकता है कि भारत में जो समय होता है अरुणाचल प्रदेश में, भारत में यानी जब सूर्योदय होता है अरुणाचल प्रदेश में, तो उसके दो घंटे बाद गुजरात में सूर्योदय होता है, ठीक है। वही चीज़ यहाँ समझाने का रहा है कि कच्छ के जो होता है ना, कच्छ मतलब गुजरात का भाग है, और अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश से कच्छ यानी गुजरात में अगर समय देखा जाए तो दो घंटे का अंतर रहता है। यानी अगर वहाँ पाँच बजे भोर में अरुणाचल प्रदेश में धूप दिखने लगा तो सात बजे दिखेगा ये कहाँ पे, गुजरात के कच्छ में। वही चीज़ यहाँ समझाया कि एक डिग्री बढ़ने में चार चार मिनट का, तो तीस डिग्री बढ़ने में एक घंटे का, सॉरी दो घंटे का। अब जो भारत का जो समय रेखा है वो साढ़े बिरासी डिग्री ले रखा, वो इलाहाबाद के नई नई से होकर गुजरा है, या इलाहाबाद के जगह पर दे दे प्रयागराज तब भी सही, या इसके जगह पर दे दे मिर्जापुर तब भी सही, याद रखिएगा वहीं से गुजरा हुआ है क्या, ये देशांतर रेखा है, साढ़े बिरासी डिग्री देशांतर रेखा। अब मान के चलिए कि दो घंटे का अंतर हो जाता है यहाँ से अरुणाचल प्रदेश से लेकर गुजरात के बीच में दो घंटे का अंतर हो रहा है, क्योंकि एक ही बीच में समय रेखा इसी से हम लोग डिसाइड कर रहे हैं। तो अलग अलग समय रेखा क्यों नहीं हो जाती है? क्योंकि बहुत सारे देशों में तो समय रेखा बहुत अलग अलग होती है, जैसे कि अमेरिका में तो छः गो समय रेखा है, ठीक है।
तो ऐसा क्यों नहीं होता है? ऐसा कर सकते हैं, लेकिन किसी भी समय रेखा को निर्धारित करने के लिए किन किन बातों पर ध्यान रखते हैं। देखिए, समय रेखा निर्धारण करने के लिए पहली बात रहनी चाहिए कि साढ़े सात डिग्री का अंतर हो, यानी मान के चलिए कि कम से कम पंद्रह डिग्री का होगा, है ना, पंद्रह डिग्री, है ना, तो साढ़े सात डिग्री, साढ़े सात डिग्री पर करके बना सकते हैं। फिर ये उसके बाद साढ़े सात डिग्री, तो साढ़े सात डिग्री का अंतर हो। अब ये साढ़े सात डिग्री का ही अंतर क्यों रखा गया है? तो साढ़े सात डिग्री का मतलब होता है तीस मिनट का अंतर, यानी कोई भी समय रेखा का निर्धारण करने से पहले तीस मिनट के बीच में गैप जरूरी है। यहाँ लिखा है कि कर्क रेखा जो होती है ना, भारत के बीच बीच से गुजरी है और लगभग दो बराबर भाग में बढ़ती है। कर्क रेखा हमारे पड़ोसी राज्य झारखंड के रांची तथा पड़ोसी देश बांग्लादेश से होकर गुजरती है। तो कर्क रेखा जो होती है भारत में आठ राज्यों से गुजरता है और वही झारखंड में रांची से होकर गुजरता है, यानी झारखंड की राजधानी से, और साथ ही साथ जो होता है बांग्लादेश से होकर भी गुजरता है। अब ये ग्रीनविच मेन टाइम जो हो गया जीएमटी, इसको बता ही दिया आप लोगों को। यहाँ लिखा कि किरणें यह अत्यंत तिरछी पहुंचती है, जिसे सूर्य का ताप कम मिलता है, अत्यधिक ठंडक पड़ती है। इसके विपरीत दक्षिण भाग केरला और तमिलनाडु जैसे राज्यों में है ना विषुवत रेखा काफ़ी निकट है, यहाँ गर्मी अधिक पड़ती है, अपेक्षाकृत सीधी पड़ती है, सूर्य ताप भी अधिक मिलता है। इसका मतलब समझाने क्या कर रहा है, कह रहा है कहा कि एक्चुअली में क्या है कि जो विषुवत रेखा के नज़दीक जो रहता है ना, वो जगह पर गर्मी ज़्यादा पड़ती है, क्योंकि विषुवत रेखा पर सूरज की किरणें दो बार आती है, मैं बता चुका हूँ, एक बार मार्च में और एक बार सितंबर में। मोस्टली समय यहाँ पर गर्मी खूब पड़ती रहता है। तो कह रहा है कहा कि सूरज की रोशनी यहाँ पर इस एरिया में, दक्षिण साइड एरिया में ज़्यादा पड़ता है, जिसकी वजह से क्या होता है कि यहाँ सूरज पहले ही दिख जाता है सुबह सुबह और बहुत लेट से डूबता है। वही जो ऊपर वाला भाग है, उत्तरी भाग है, नॉर्थ साइड में है, वहाँ पर सूरज की जो है एक तो बहुत लेट से पहुँचता है और दूसरा जो पहुँचता है तो बादलों के कारण घिरले रहता है, दिखबो नहीं करता है, ठीक है। तो और बहुत तेज़ी से गायब भी हो जाता है, यानी देर से आता है और तेज़ी से गायब हो जाता है। इसका मतलब क्या है कि इसमें समय का जो है ना, इसमें समय का अंतर ज़्यादा है, यानी कि उस साइड में कहाँ पे, यानी कि लेह लद्दाख वाले एरिया में पाँच घंटे के समय का अंतर होता है। वही जो होता है केरला वगैरह में, इन सभी जगहों पर क्या होता है, समय का अंतर जो होता है मात्र पैंतालीस मिनट का अंतर होता है। आगे जी, आगे चलते हैं लोग। वही जो केरल में जो है कितने देर का अंतर है, तो केरल में मात्र पैंतालीस मिनट का अंतर है। क्यों? क्योंकि केरल में जो है, केरल जो है विषुवत रेखा से नज़दीक है और जो भी राज्य, जो भी जगह विषुवत रेखा से नज़दीक, वहाँ धूप जो है ज़्यादा लगता है, यानी एकदम भोरे में धूप दिख जाएगा और बहुत लेट से धूप सूरज डूबेगा, यानी वहाँ सूरज बहुत ज़्यादा देर तक रहता है, मतलब कि मात्र पैंतालीस मिनट का अंतर देखने को मिलता है। भारत और विश्व में अब देखेंगे परिचय है कि भारत तथा विश्व में क्या क्या है। यहाँ पर जी, यहाँ लिखा है कि भारत जो है ना, मसाला, मलमल, कपड़े और अन्य सामान भारत से विभिन्न देशों में निर्यात होता था, यानी यहाँ से लेके जाते थे, भारत से लेके जाते थे। आज ही आगे अब यहाँ लिखा है सार्क, है ना, याद रखिएगा यहाँ पर लिखा है क्या, तो सार्क को याद कर लीजिएगा। सार्क का फुल फॉर्म होता है South Asian Association for Regional Cooperation, ठीक है। इसके सदस्य कौन कौन है, तो इसके सदस्य जो है भारत है, पाकिस्तान है, बांग्लादेश है, श्रीलंका है, नेपाल है, भूटान है, मालदीव है और अफगानिस्तान है। कुल जो है आठ देश इसके क्या है, सहयोगी है या सदस्य है। क्वेश्चन पूछ दिया जाए कि सार्क की स्थापना कब हुई थी, तो याद रखिएगा आठ दिसंबर उन्नीस सौ पचासी। सार्क की स्थापना कब? आठ दिसंबर उन्नीस सौ पचासी में हुआ। इसका मुख्यालय कहाँ, यानी इसका जो हेडक्वार्टर कहाँ है, तो याद रखिएगा बांग्लादेश की राजधानी जो है ढाका, वहीं पर इसका हेडक्वार्टर है। आगे जी कह रहा है श्रीलंका और मालदीव मालदीव जो है हिंद महासागर में स्थित द्वीपीय पड़ोसी देश, यानी द्वीप के मामले में जो द्वीप होता है उस मामले में जो श्रीलंका और मालदीव जो है ये पड़ोसी पड़ोसी देश है। श्रीलंका भारत से मन्नार की खाड़ी पाक जल संधि द्वारा अलग होती है, यानी कि जो हम लोग का भारत है ना, भारत जो है यहाँ से जो श्रीलंका शुरू है इसके बीच में जो है ये है पाक जल संधि, है ना। जल संधि किसे कहते हैं, तो जल संधि का मतलब होता है कि वो पतला रास्ता जिससे एक तरफ का पानी दूसरे तरफ जाए, यानी इधर का पानी इधर जाए और इधर का पानी इधर है, उसको बोलते हैं हम लोग क्या, उसको बोला जाता है कि जल संधि, ठीक है, यानी जल की संधि हो रहा है। तो ये जो कौन सी जल संधि है, तो ये है जल संधि, इसका नाम है पाक जल संधि। और जो खाड़ी है उसको बोलते हैं मन्नार की खाड़ी। क्या है भैया? मन्नार की खाड़ी। अब यहाँ एक छोटा सा जगह है, उसको हम लोग भारत का जो हिस्सा है उसको बोलते हैं धनुष कोटि। धनुष कोटि से अगर श्रीलंका का तट की दूरी देखा जाए तो मात्र चौबीस किलोमीटर। कितना भैया? चौबीस किलोमीटर। अब यहाँ लिखा है कि जम्मू कश्मीर में एक ऐसा क्षेत्र जैसा, जम्मू कश्मीर में किधर गया भैया, जम्मू कश्मीर में एक क्षेत्र ऐसा है जहाँ भारत और अफगानिस्तान और चीन की सीमाएं लगती है। पहले था, अब नहीं है। एक्चुअली में ये जो है ना ऊपरी वाले भाग के हिस्सा, ये वाला भाग हिस्सा जिसको पाकिस्तान जो कब्जे में ले लिया, इसको अब बोलता है पाकिस्तान जो आज़ाद कश्मीर। और आज़ाद कश्मीर की याद रखिए राजधानी कभी कभी पूछ देता है, तो वो आज़ाद कश्मीर का राजधानी है मुजफ्फराबाद। और ये जो एरिया जो है ना, इस एरिया को, ये वाला एरिया से हम लोग अफगानिस्तान भी जा सकते थे और अफगानिस्तान जाने के लिए लगभग सौ किलोमीटर, एक सौ दो किलोमीटर की दूरी यहाँ से जो जो बॉर्डर लाइन था वो एक सौ दो किलोमीटर का बॉर्डर लाइन था और सबसे छोटी सीमा रेखा था, ठीक है। इस एरिया में कब्जा करने के बाद जो है, है ना, यह पाकिस्तान से अपने को कनेक्टिविटी इस रास्ते से टूट गया, है ना। आ गया जी। तो ये वाला जो एरिया ना पाकिस्तान, अफगानिस्तान और भारत तीनों को जोड़ता था। आ गया जी। नेक्स्ट समझते हैं लोग। यहाँ लिखा जम्मू कश्मीर उत्तर पूर्वी तिब्बत का पठार है, यानी जम्मू कश्मीर के उत्तर पूर्व में, अब जम्मू कश्मीर के भी ऊपर चले जाइए, यानी ये उत्तर में और इधर पूर्व, यानी इस साइड एरिया में, इस साइड एरिया में यानी भारत के इस साइड उत्तर पूर्व, यानी जो ये क्या है तिब्बत का पठार है। और यहीं पर था, यहीं पर मतलब है कैलाश पर्वत और मानसरोवर झील, कैलाश पर्वत और मानसरोवर झील, वही मानसरोवर झील जहाँ से जो है मानसरोवर झील से जहाँ से ये सिंधु नदी निकलता है, उसके बाद इधर ब्रह्मपुत्र नदी आता है और यहीं से एक सतलज नदी भी निकलता है, ठीक है। तो मानसरोवर झील और कैलाश पर्वत वहीं पर है। नेपाल जो क्या है हिमालय की गोद में बसा है, मतलब ये हिमालय पर्वत है और इसके नीचे जो है नेपाल बसा है हिमालय की गोद में। कोसी नदी को बिहार के क्या बोलते हैं, शोक बोलते हैं।
नेपाल में कोसी तटबंध टूटने से क्या हुआ, अठारह अगस्त 2008 को बहुत भयंकर बाढ़ आया था बिहार में। तो याद रखिएगा कोसी नदी को टूटने से बिहार में कब बाढ़ आया था, तो अठारह अगस्त 2008 को। आ गया जी ये लो, यहाँ लिखा है दो वर्ड, एक मैकमोहन लाइन और एक जो होना चाहिए रेड क्लिफ लाइन, नहीं दिख रहा है। तो मैकमोहन लाइन और रेड क्लिफ लाइन के बारे में सुन लीजिए। मैकमोहन लाइन जो है क्या है भैया, भारत और चाइना के बीच में। मैकमोहन लाइन किसके किसी बीच में, भारत और चाइना के बीच में। और इस बॉर्डर लाइन को, इस बॉर्डर लाइन को 24 अप्रैल, कब, 24 अप्रैल 1914 को बनाया गया था। किसके द्वारा, तो शिमला समझौते के द्वारा। तो पूछेगा भारत में क्वेश्चन पूछेगा कि भारत, भारत और चाइना के बीच में जो सीमा रेखा है उसकी समझौते के तहत जो है बनाया गया था। शिमला समझौता कब हुआ था, 24 अप्रैल 1914 को, ठीक है। ये बनाया गया, किसके द्वारा बनाया गया, तो याद रखिएगा सन हेनरी, हेनरी मैक, मैकमोहन था, इसलिए इसका नाम पड़ गया McMahon line. Sir Henry McMahon था, उसी के द्वारा बनाया गया। आगे याद रखिए, आगे जी। अब रेड क्लिफ लाइन जो होता है ना वो भारत और पाकिस्तान के बीच में, और ये सत्रह अगस्त उन्नीस सौ, सत्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, सत्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को खींचा गया। कौन सी, तो रेड क्लिफ लाइन जो भारत और पाकिस्तान के बीच में है। अब देखते हैं यहाँ पर क्वेश्चन आंसर को। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का विश्व में कौन सा स्थान है, तो सातवां स्थान है। भारत के अक्षांश और देशांतरीय विस्तार में लगभग कितने डिग्री का अंतर है, तो तीस डिग्री का अंतर है। भारत का मानक मध्याह्न रेखा जो है साढ़े बिरासी डिग्री, जो कि पाँच राज्य से गुजरा है। स्थलीय सीमा रेखा तटीय सीमा रेखा से कितनी बड़ी है, तो दुगुनी बड़ी है। भारत एवं चीन के बीच में सीमा रेखा कौन सी है, तो मैकमोहन लाइन, ठीक है, याद रखिएगा मैकमोहन लाइन है, जो कि आपको उन्नीस सौ चौदह में शिमला समझौते के तहत बनाया गया था। आगे चलिए, भारत का क्षेत्रफल डैश वर्ग किलोमीटर फैला है, तो कितना वर्ग किलोमीटर है, बत्तीस दशमलव आठ लाख वर्ग किलोमीटर में, या बत्तीस, बत्तीस लाख सतासी हज़ार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। चलो, जो विश्व का कितना प्रतिशत है, दो दशमलव चार परसेंट है। भारत का मुख्य भूभाग डैश उत्तर से लेकर, यानी आठ डिग्री चार मिनट उत्तर से लेकर मुख्य भूभाग की बात कर रहा है, और सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तर अक्षांश तक। वही पूर्वी देशांतर अड़सठ डिग्री, अड़सठ डिग्री सात मिनट से लेकर ना पूर्व में पूर्वी देशांतर संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर तक है। भारत में कुल कितने राज्य हैं, तो भारत में जो राज्य है वो अट्ठाईस राज्य और आठ केंद्र शासित है। भारत से श्रीलंका से डैश एवं डैश द्वारा अलग होती है, तो पाक जल संधि और मन्नार की खाड़ी। कोशिका कोशिका नदी को बिहार का शोक कहते हैं, जो कि हिमालय की सप्त कोशिकी पर्वत से निकलती है। आगे जी, ये हो गया कंप्लीट चैप्टर। अब आगे देखते हैं लो, ये देखिए तो यहाँ पर जो है ना, ये है पर्सनल नोट्स, है ना, नोट्स है बहुत ज़बरदस्त। इसमें देखिएगा ना तो चैप्टर वाइज है, क्लास नाइन भूगोल अध्याय वन स्थिति एवं विस्तार। इसमें NCERT और SCERT दोनों कंबाइंड रूप से बनाया गया बहुत ही ज़बरदस्त नोट्स है, पूरा चैप्टर इसमें मिल जाएगा। तो पहला चैप्टर अभी हमने पढ़ा, अब हमारे नोट्स में देखिए कि क्या क्या चीज़ें यहाँ पर दी गई, ध्यान से दीजिए। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है कि सिंधु घाटी सभ्यता भारत एवं विश्व की प्राचीन सभ्यताओं में से एक है।
उसके आगे लिखा है कि बिहार में स्थित वैशाली विश्व का पहला गणराज्य है, जो कि अभी पढ़े लो। नेक्स्ट लिखा है कि बिहार विश्व में भारत ही एकमात्र देश है जिसके नाम पर महासागर यानी हिंद महासागर का नाम पड़ा। यानी चैप्टर पढ़े लो, उसका नोट्स में देख लेंगे लो, ठीक है, उसका बाद वन लाइनर देख लेंगे लो, और उसके लास्ट बताइएगा किस तरह लग रहा है, पहले इसको देखते चलिए। तो चैप्टर कंप्लीट हो गया। अब देखिए ये चीज़ें आपके दिमाग में है कि नहीं है। अब इसकी भारत की स्थिति देखेंगे। भारत क्या है, विशाल देश है। आठ डिग्री चार मिनट उत्तर से लेकर सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तर अक्षांश, अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्व से लेकर संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर, ठीक है। अब लिखा है कि यहाँ पर अंड भारत का दक्षिणी बिंदु जो है उसका नाम है इंदिरा पॉइंट, है ना, जो कि अंडमान निकोबार द्वीप समूह में है। कर्क रेखा भारत के बीचों बीच से गुजरती है, इसे लगभग दो बराबर भागों में बांटती है। कर्क रेखा से गुजरने वाला जो राज्य है वो कौन कौन से? आठ राज्य, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। भारत का जो क्षेत्रफल है बत्तीस दशमलव आठ लाख वर्ग किलोमीटर फैला हुआ, जो विश्व का क्षेत्रफल का दो दशमलव चार प्रतिशत है। भारत का स्थल सीमा रेखा सात देशों से निकलती है। तो स्थलीय जो सीमा रेखा देखा जाएगा तो सात देश से सटा हुआ अफगानिस्तान, पाकिस्तान, भूटान, नेपाल, चीन, म्यांमार, बांग्लादेश, ये सब क्या स्थलीय सीमा रेखा बनाती है। अब लिखा है भारत स्थल सीमा रेखा अत्यंत विशाल है। इसकी स्थल सीमा रेखा तटीय सीमा रेखा से क्या है तो दुगुनी है। अब स्थल सीमा रेखा कितनी है तो पंद्रह हज़ार दो सौ और तटीय सीमा रेखा इकसठ सौ। अब तटीय रेखा में सब सम्मिलित कर देंगे, द्वीप और टापू को भी सम्मिलित कर देंगे तो उसका हो जाएगा पचहत्तर सोलह दशमलव छः। क्षेत्रफल के यहाँ लिखा है भारत मोटे तौर पर क्या है त्रिभुजाकार है और NCERT में दिया चतुष्फलकीय है। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का क्या है तो सातवां स्थान है। अब यहाँ लिखा अंतरीप, अंतरीप का मतलब क्या होता है कि वो तीनों ओर से क्या समुद्र से घिरा उसी का बोलेंगे अंतरीप बोलेंगे। भारत में प्रायद्वीप प्रायद्वीपीय आकार के कारण क्या है तो प्रायद्वीपीय आकार के कारण क्या है तो पूर्व में बंगाली खाड़ी, पश्चिम में अरब सागर। ये आगे समझते लो। तो पहला क्या है बंगाली खाड़ी है, दूसरा क्या है पश्चिम में अरब सागर है और उसके दक्षिण साइड में हिंद महासागर है, हिंद महासागर। और ये तीनों तरफ से क्या है आ, मतलब पानी से घिरा हुआ है भारत जो है, इसीलिए प्रायद्वीप कहा जाता है। अब भारत में अरुणाचल प्रदेश और कच्छ के बीच में दो घंटे का अंतर है, है ना, बता ही दिया आप लोग क्यों अंतर है इधर से इधर के बीच में। अरुणाचल प्रदेश अरुणाचल प्रदेश में सूर्योदय होता है तब उस समय कच्छ में अंधेरा रहता है, दो घंटे बाद वहाँ पर क्या होगा सूर्योदय होगा। ये इस इस दोनों स्थानों के बीच में कितने डिग्री का अंतर है तीस डिग्री का अंतर है। भारत की जो मानक देशांतर रेखा वो साढ़े बिरासी डिग्री है, जो इलाहाबाद के नैनी या मिर्जापुर से गुजरती है। अब यहाँ देखिए कर्क रेखा साढ़े बिरासी डिग्री, साढ़े तेईस डिग्री, सॉरी साढ़े बिरासी बोल रहा हूँ, साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश जो भारत के बराबर बराबर भागों में बांटती है। ये सारी चीज़ें अभी जस्ट पढ़ाया हूँ, मैं रिवीजन की तरफ बता रहा हूँ कि ये चीज़ें नोट्स में जो चीज़ें दी गई है आप पढ़ लिए कि नहीं पढ़ लिया है। अब लिखा है कर्क रेखा हमारे पड़ोसी राज्य झारखंड की राजधानी रांची एवं पड़ोसी देश बांग्लादेश से होकर गुजरती है। अब ये जो है ना नोट्स ना, ये आप लोग का लास्ट समय में काम आएगा, बहुत काम आएगा, उसमें रिवीजन के लिए बहुत तेज़ी से काम आएगा। कर्क रेखा हमारे पड़ोसी राज्य हो गया और अक्षांशीय विस्तार या दूसरी अक्षांशीय विस्तार या दूरी का भारतीय जन जीवन पर क्या प्रभाव पड़ा।
तो जम्मू कश्मीर जो राज्य है विषुवत रेखा से काफ़ी क्या है दूर है, जिसके कारण सूरज की रोशनी वह तिरछी पड़ती है और सालों भर बर्फ़ वगैरह गिरते रहता है। वही केरल और तमिलनाडु जो है विषुवत रेखा काफ़ी नज़दीक है, इसकी सूरज की किरणें यहाँ पर ज़्यादा सीधे पड़ती है, यही कारण है कि वहाँ पर गर्मी ज़्यादा होता है। अब आइए सार्क सदस्य के बारे में। सार्क का फुल फॉर्म होता है South Asian Association Regional Corporation, जो कि अभी जस्ट मैं किताब वाला में पढ़ाया आप लोगों को। भारत की, भारत भी इसका सदस्य है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ पचासी में हुआ था। मुख्यालय जो है काठमांडू में, सदस्य जो है आठ गो है, पाकिस्तान, भूटान, बांग्लादेश, सार्क, नेपाल, उसके बाद से भूटान, मालदीव और अफगानिस्तान। आ गया जी। भारत की मुख्य भूमि पर स्थित जो धनुषकोडी उसे 24 किलोमीटर दूर जो है हमारा भारत जो है द्वीपों को भारत है। और इस द्वीपों की श्रृंखला को क्या बोलते हैं? Adams bridge. Kosi नदी को बिहार के क्या कहते हैं? शोक कहते हैं। कोसी नदी का उद्गम कहाँ है? तो नेपाल से है। कोसी नदी तीन धाराओं अर्थात सोन कोसी और, और अरुणा कोसी और तसूर कैसी कोसी के संगम से बनता है। आते लो। करमनासा नदी को भारत का क्या बोलते हैं? शोक बोलते हैं। करमनासा नदी का उद्गम कैमूर जिले में है और यह बक्सर के समीप गंगा नदी से मतलब मिलकर विलीन हो जाता है। अगला लिखा है, नेपाल में कोसी तटबंध के दूर जाने से 2008 को उत्तरी बिहार में भयंकर बाढ़ आई। अगला लिखा हुआ है कि नेपाल के पूर्व में भूटान स्थित है और भारत के भारत के साथ एक विशेष समझौते से जुड़ा हुआ है। वस्तुतः आज भी भूटान की सुरक्षा एवं विकास की जिम्मेदारी भारत की है। अगला जी, भारत और चीन के एक दूसरे के मैकमोहन रेखा से ना जुड़े होते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे जी, भारत और चीन के बीच में कौन सी है? तो मैकमोहन रेखा है, हेनरी मैकमोहन द्वारा किया गया था उन्नीस सौ चौदह में शिमला समझौते के तहत। सारी चीज़ें बता दिए। भारत पाकिस्तान के बीच में है जो रेड क्लिफ लाइन, जो रेड क्लिफ द्वारा ही लाया गया और ये जो है कहाँ है? नेक्स्ट है जी, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत विश्व क्या है? तो सातवां देश है, बता दिए। इस सबका ट्रिक बता दिए कैसे याद करना है। तो ये पहला अध्याय हुआ कंप्लीट। अभी और बाकी अभी वन लाइनर है, इसको बताता हूँ। अभी देखिए ये तो नोट्स हम लोग का, वन लाइनर में आइए। यहाँ देखिए ये है घटना चक्र का वन लाइनर, इसको देख लीजिए। अभी बुक पढ़े लो, इसमें देखिए क्या अलग दिया है या नहीं दिया है। अब ये क्षेत्रफल देखेंगे लो पहले तो दो दशमलव चार परसेंट तो पूरी दुनिया का है, ये तो पता ही है, है ना। साढ़े बिरासी डिग्री भारत के बीचों बीच से जो गुजरी है उसको समय रेखा कहते हैं, ये भी मालूम है। सातवां बड़ा देश है, आप लोग देख ही लिए कि भारत जो है सातवां बड़ा देश है। फिर वही दिया दो दशमलव चार प्रतिशत जो है विश्व का, और जनसंख्या जो है साढ़े सत्रह परसेंट है। याद रखिएगा भारत की जो जनसंख्या है विश्व के हिसाब से साढ़े सत्रह परसेंट है, और ये दो हज़ार ग्यारह की जनगणना कहती है। भारतवर्ष में गाँव की संख्या अगर देखा जाए तो छः लाख चालीस हज़ार नौ सौ तीस, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार भारत में गाँव कितनी थी? तो छः लाख चालीस हज़ार नौ सौ तीस, इसको पकड़ लीजिएगा लोग।
अब आइए अक्षांशीय विस्तार। अक्षांशीय विस्तार तो मालूम आठ डिग्री चार मिनट से लेकर सैंतीस डिग्री छः मिनट और देशांतरीय विस्तार अड़सठ डिग्री सात मिनट से लेकर पंचानवे संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट तक देशांतर। ये चीज़ें समझा दिए। भारत में लगभग बीच बीच से जो गुजरती है कर्क रेखा, सिक्किम से होकर गुजरने वाली अक्षांश रेखा जो होती है ना, सिक्किम से गुजरने वाला अक्षांश रेखा गुजरती है राजस्थान से, मतलब जो सिक्किम से गुजर रहा है ना वही राजस्थान से गुजर रहा है, याद रखिएगा। यानी सिक्किम और राजस्थान एक ही अक्षांश रेखा पर, ये क्वेश्चन खूब पूछता है, सिक्किम और राजस्थान जो है एक ही अक्षांश रेखा पे है। जिले, जिस जिले से सत्तर डिग्री पूर्वी देशांतर गुजरता है, यानी अब सत्तर डिग्री पूर्वी देशांतर जैसलमेर से गुजरता है। यहाँ जी यहाँ लिखा है कर्क रेखा इन राज्यों से गुजरती है, तो आठों राज्य के और नाम बताई दिए आप लोग को, कितना राज्य से, आठ राज्य से गुजरती है। अगरतला, गांधीनगर है ना, जबलपुर, उज्जैन में से कर्क रेखा में से निकटतम दूरी पर स्थित है कौन, तो गांधीनगर। दिल्ली, कोलकाता, जोधपुर, नागपुर शहरों में से कर्क रेखा निकट थे कहाँ से, तो कोलकाता से। भारत में दो भा, दो लगभग बराबर भागों में विभाजित करती है कौन, तो यही कर्क रेखा जो है साढ़े तेईस डिग्री पे है। झारखंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा राज्य में से कर्क रेखा के उत्तर में स्थित भारतीय राज्य है कौन सी, तो मणिपुर। तो कर्क रेखा के उत्तर में मणिपुर है। हैदराबाद, चेन्नई, भोपाल, दिल्ली शहरों में से जून माह में माह के दिन की अवधि अधिकतम होती है, सबसे ज़्यादा किसमें होगा इनमें, तो दिल्ली में होगा। मानक समय में जी, जब भारतीय समय के यमुनोत्तर पर अर्धरात्रि एक स्थान पर सुबह छः बजता है तो वह उसी स्थान की अवस्थिति जिस यमुनोत्तर पर है वो क्या कहलाए, वो कितना डिग्री होगा, तो साढ़े साढ़े बहत्तर डिग्री। ये इसका मतलब क्या आता है, साढ़े बहत्तर डिग्री है ना, इसको बताता हूँ मतलब क्या हुआ, सिंपल समझिए। मान के चलिए कि हम लोग का ये ये हो गया ग्लोब, ठीक है, जो देशांतर रेखा है ना, मान के चलिए कि एक बॉल लीजिएगा तो लाइन खींचेगा ना तो ऐसे गोल गोल मतलब उल्टा घूम के चला जाएगा, आ जाएगा कि नहीं हो जाएगा, उस उस तरफ चल जाएगा। मतलब जो सामने ये लाइन खींचा गया है इसके पीछे लाइन खींचाएगा कि नहीं खींचाएगा, ऐसे बॉल लीजिएगा तो लाइन खींचेगा तो पीछे खिंचाएगा। तो होता क्या ना एक्चुअली में हम लोग क्या करते हैं, सामने वाला देशांतर रेखा देखते लो, इसके पीछे वाला नहीं देखते लो। जो पीछे वाली जो देशांतर रेखा है ना, यानी जो इसके अंदर की तरफ से जो खींचा है, तो अगर सामने जो कह रहा है कि अगर साढ़े बिरासी डिग्री है तो जस्ट पीछे वाला क्या है, साढ़े बहत्तर डिग्री, क्या है तो साढ़े बहत्तर डिग्री। वही बता रहा है कि जो समय रेखा हम लोग का ना, इसके यमोत्तर, यमोत्तर मतलब जस्ट इसके पीछे वाला देशांतर रेखा है ना, ये पीछे वाली देशांतर रेखा कितनी है, तो साढ़े बहत्तर डिग्री है। अब कह रहा है कि गुजरात के सबसे पश्चिमी गाँव और अरुणाचल प्रदेश के सबसे पूर्वी छोर पर स्थित है ना, पूर्वी छोर पर स्थित वालांग के समय कितने घंटों का अंतर होगा, तो कितने घंटे का अंतर होगा, दो घंटे का अंतर होगा, क्योंकि ये गुजरात और अरुणाचल प्रदेश की बात करती है, तो अरुणाचल प्रदेश ऐसे भी नहीं भी दिया रहता तो गुजरात और अरुणाचल प्रदेश के बीच में तीस डिग्री का अंतर है, तो तीस डिग्री में आ, कितना हो जाएगा, दो घंटे का अंतर हो जाएगा। आगे जी, करेक्ट सत्य कथन है, क्या सत्य कथन है? तो औरंगाबाद का अक्षांश बड़ोदरा एवं पुणे के अक्षांशों के बीच में है। चेन्नई की तुलना में बेंगलुरु जो है इसकी अवस्थिति जो है अधिक दक्षिणावर्ती है। मतलब क्या है कि चेन्नई की तुलना में, है ना, चेन्नई की तुलना में बेंगलुरु की अवस्थिति, मतलब चेन्नई यहाँ है और बेंगलुरु यहाँ पे है। कह रहा है कि चेन्नई, आप लगेगा कैसे, जैसे आपको लगेगा कि तमिलनाडु में चेन्नई होना चाहिए नीचे, जबकि चेन्नई जो है उसकी अवस्थिति मतलब स्थिति देखा जाए ना अक्षांश के हिसाब से तो ये थोड़ी सी ऊपर है, और जबकि जो ये जो है बेंगलुरु जो है वो नीचे है, ठीक है। अक्षांश रेखा ऊपरी अक्षांश रेखा में है कौन से, चेन्नई है, और जबकि उसके नीचे जो अक्षांश रेखा में कौन सा है, ये बेंगलुरु है, ठीक है, याद रखिएगा। रीवा, सागर, उज्जैन एवं होशंगाबाद शहरों में से सो, क्या लिखा है, शहरों में से भारतीय मानक समय देशांतर के निकट कौन सा है? तो मानक समय देशांतर के निकट कौन सा है? रीवा, सागर, उज्जैन में तो रीवा है। आ गया जी। यदि भारतीय समय रेखा के अनुसार दस बज रहे हो तो बानवे डिग्री पूर्वी देशांतर में पर कितना होगा, कितना स्थानीय समय होगा? तो साढ़े दस बज रहा होगा, है ना, दस बज के मतलब अड़तीस मिनट। आ गया जी। यदि भारतीय मानक समय रेखा में एक सौ बीस, भारतीय समय रेखा पर मध्यान्ह है, मध्यान्ह है तो 120 डिग्री पूर्वी देशांतर पर समय कितना होगा? तो कितना हो जाएगा 120 डिग्री पर चौदह बज के दो मिनट। आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़ एवं छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश राज्यों में से भारतीय मानक समय यमुनोत्तर नहीं गुजरती है। तो कहाँ से नहीं गुजरती है? महाराष्ट्र से नहीं गुजरती, क्योंकि महाराष्ट्र तो इस साइड में आ जाएगा, महाराष्ट्र कहाँ जाएगा? इस साइड में जाएगा, जबकि ये इधर से गुजरता है। अब कह रहा भारतीय मानक समय देशांतर साढ़े बिरासी डिग्री गुजरती है कहाँ? इलाहाबाद के नैनी से, मिर्जापुर से, जो भी बोल सकते हैं, है ना, यहाँ जी। अब कह रहा भारतीय समय रेखा यानी G M T Greenwich mean time, है ना, जो नहीं भारतीय जो समय रेखा कौन सी है? भारत की प्रमाणिक माध्यम रेखा, मध्यम या समय रेखा साढ़े बिरासी डिग्री, और भारत का I S T Indian standard time यानी भारतीय मानक समय रेखा ग्रीनविच से कितना आगे? तो हम लोग आगे लो साढ़े साढ़े पाँच डिग्री, साढ़े पाँच डिग्री आगे आगे क्यों है लोग, पीछे क्यों नहीं है लोग? क्योंकि हम लोग है लोग पूरब साइड में, सूरज पूरब से निकलता है तो हम ही लोग ना आगे लोग, हम लोग को बाद सूरज सूरज की गर्मी मिलेगा कहाँ, या सूरज की रोशनी मिलेगा उस साइड में बाद में। आगे जी, यदि अरुणाचल प्रदेश में तीरप में सूर्योदय पाँच बजे प्रातः होता है तो गुजरात गुजरात में कब होगा? तो देखिए अरुणाचल प्रदेश जब नाम दे दिया ना और गुजरात दे दिया तो इसमें समझिए कि दो घंटे का अंतर होगा। कितने घंटे का? दो घंटे का। अब यहाँ देखिए दूरस्थ बिंदु लिखा, भारत का अगर देखा जाए तो दक्षिणी बिंदु यानी कि दक्षिणी बिंदु, फिर से इसको बना लेते हैं, एक छोटा सा ये हो गया सबसे दक्षिणी बिंदु जो है। अब ये वाला दक्षिणी बिंदु नहीं कर रहा है, ये कर रहा है अंडमान निकोबार का दक्षिणी बिंदु यहाँ का, उसका नाम है इंदिरा पॉइंट, है ना, इंदिरा पॉइंट या पार्सन पॉइंट, पिगमिलियन पॉइंट, कुछ भी बोल सकते हैं लोग, तीनों का नाम है, NCERT में तीन नाम दिया है।
और कह रहे हैं कि भारत का जो दक्षिणी बिंदु वो कहाँ है, तो निकोबार में है, है ना, यानी ये अंडमान और निकोबार का सबसे नीचे वाला बिंदु हो गया। कह रहा है भारत के राज्यों में सबसे पूर्वी और पश्चिमी को इंगित कौन कर सकता है, यानी पूरब और पश्चिम का बताइए, यानी ये हो गया पूरब और ये हो गया पश्चिम, है ना। तो पूरब और पश्चिम कह रहा है कि अचल पूरब का जो होता है ये होता है अरुणाचल प्रदेश, और जगह पूछता है ना तो जगह इसमें नहीं दिए, तो याद रखिए कीबूथू, क्या है, तो कीबूथू पूरब साइड में सबसे इसका पूर्वी छोर, और सबसे पश्चिमी छोर गौर माता या गुहर माता, ठीक है। तो गुहार माता या गौर माता जो होता है ये पश्चिमी जो है सबसे बिंदु है, और वही उत्तरी बिंदु कहेगा तो इंदिरा कॉल, क्या हो जाएगा, इंदिरा कॉल, याद रखिए, ठीक है। अब सीमावर्ती देश देखेंगे, सीमावर्ती देश कौन कौन है। असम जो आ, कथन सत्य है, सत्य कथन कौन सा है, तो असम भूटान बांग्लादेश की सीमा से अलग करता है, असम भूटान तथा बांग्लादेश की सीमाओं से अलग करता है, ठीक है। असम क्या करता है, भूटान और बांग्लादेश को अलग करता है, यानी कि ये भूटान ऊपर में हो गया और ये बांग्लादेश के बीच में है असम। पश्चिम बंगाल जो है, यानी पश्चिम बंगाल जो है ये भूटान और ये हो गया, ये हो गया भूटान और ये हो गया नेपाल, ये पश्चिम बंगाल अलग करता है भूटान और नेपाल को। अब मिजोरम जो होता है ना, मिजोरम बांग्लादेश और म्यांमार को अलग करता है। तो मिजोरम जो है ना ये बीच में है मिजोरम, और इधर है ये बांग्लादेश और इधर है म्यांमार, तो म्यांमार और बांग्लादेश को अलग करा कौन, मिजोरम। अब ये मेघालय, त्रिपुरा, मणिपुर, मिजोरम राज्यों में में से वह राज्य जिसकी सीमा बांग्लादेश से नहीं मिलती है, तो किसकी नहीं मिलती है, मणिपुर की। बांग्लादेश की सीमा से लगे भारत के राज्य हैं कौन कौन राज्य बांग्लादेश से, तो मेघालय, असम, त्रिपुरा, बांग्लादेश, मिजोरम। सिक्किम, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश एवं पश्चिम बंगाल राज्यों में से राज्यों में से भूटान के साथ सीमा नहीं मिलती है किसकी, तो याद रखिए मेघालय की नहीं मिलती है। वह भारतीय राज्य वह भारतीय राज्य जिसकी अधिकतम सीमा म्यांमार से स्पर्श करती है, तो अधिकतम सीमा जो बॉर्डर लाइन बनाती है अरुणाचल प्रदेश। इधर आ जाइए, म्यांमार से उभयनिष्ठ सीमा नहीं है असम की, क्या नहीं है भैया, असम की नहीं है। अगला लिखा है कि भारत भारत से सीमा बनाने वाली भारतीय राज्य है, सॉरी पाकिस्तान से, भारत से बोल रहा हूँ, पाकिस्तान से जो हम लोग बॉर्डर लाइन बनाता है वो राज्य पूछ रहा है, तो राज्य याद रखिएगा, राज्य में ये जम्मू कश्मीर और ये जम्मू कश्मीर हटा दीजिएगा क्योंकि अब बोलना चाहिए इसको राज्य और केंद्र शासित, तो पंजाब, राजस्थान, गुजरात ये राज्य है, और जम्मू कश्मीर और लद्दाख जो है ये क्या है, यूटी यानी यूनियन टेरिटरी, केंद्र शासित प्रदेश है। नेपाल के पड़ोसी राज्य है, तो न, न, नेपाल के पड़ोसी जो है, और ये जो क्वेश्चन पूछा हुआ था नेपाल का पड़ोसी राज्य, क्या ये क्वेश्चन नहीं आया था बताइए, यहीं से आया क्वेश्चन। नेपाल का पड़ोसी राज्य जो कौन सा है, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल एवं सिक्किम, जो कि नेपाल का क्या है, पड़ोसी राज्य है। मतलब नेपाल से कौन कौन सटा हुआ है, तो याद रखिए कौन कौन सटा है, तो पश्चिम बंगाल और सिक्किम भी है। भारत के भारत के साथ सबसे लंबी सीमा है किसके साथ, बांग्लादेश, जो बोले हैं कि चार हज़ार छियानवे किलोमीटर है भारत और बांग्लादेश के बीच की सीमा रेखा। असम, नागालैंड, मेघालय एवं मिजोरम राज्यों में से बांग्लादेश से अपनी सीमा नहीं बनाने वाला भारतीय राज्य कौन सा है, नागालैंड, क्योंकि नागालैंड तो ऊपर में है तो असम के साथ है ना ये बांग्लादेश के साथ तो नहीं जाएगा। भारत और पाकिस्तान के बीच में जो लाइन है वो कौन सा, रेड क्लिफ लाइन, और ये सत्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को खींची गई थी।
डुरंड लाइन जो है ना पहले भारत और अफगानिस्तान के बीच में था, लेकिन अब ये पाकिस्तान जो है ना इस एरिया को खा गया, ये ऊपर वाले को, जिसको बोलते हैं लोग पी ओ के, पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर। और इस कश्मीर के राजधानी में रख दिया लोग मुर्शी मुजफ्फराबाद, बता चुके आप लोग को। अब ये यानी डुरंड रेखा जो है ना पहले भारत और अफगानिस्तान के बीच में था, लेकिन अब नहीं है। अगला जी, भारत एवं पाकिस्तान के मध्य सीमा रेखा, भारत और पाकिस्तान के मध्य सीमा रेखा का एक उदाहरण है क्या? पर्वतीय सीमा रेखा। भारत और चीन की उत्तर पूर्वी सीमाओं, हाँ, सीमा का सीमांकन करने वाला करने वाली रेखा जो है, मतलब भारत और चीन के बीच में मैकमोहन लाइन है जो 1914 में शिमला समझौता के तहत खोल मतलब लगाया गया। भारत श्रीलंका से अलग होता है, किस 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 तरह अलग होता है? तो पाक जल डमरू द्वारा या पाक जल संधि द्वारा। नेपाल, भूटान एवं चीन की सीमाओं में से मिलने वाली भारतीय राज्य कौन सा है? तो सिक्किम है। तीन तरफ से अंतर्राष्ट्रीय सीमाएं बांग्लादेश से घिरा भारतीय राज्य है कौन सा? तो त्रिपुरा। तो फाइनली पहला चैप्टर हुआ कंप्लीट और दूसरा चैप्टर यहाँ शुरू हो गया। तो अब इसके बाद जो है हम लोग क्या करें, एमसीक्यू कर रहे थे लोग, लोग एमसीक्यू। पहला नंबर क्वेश्चन देखेंगे तो लिखा हुआ है, ध्यान से देखिएगा, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा भारत के बारे में सही है? सही उत्तर के चयन हेतु अधोलिखित कूट का उपयोग कीजिए। कह रहा है भारत विश्व का पांचवा बड़ा देश है, ये तो गलती है, अभी जस्ट पढ़े लो। यह स्थल मंडल के कुल क्षेत्रफल का दो दशमलव चार प्रतिशत भाग अधिकृत है, अधिकृत है तो ठीक है, ये विश्व का दो दशमलव चार परसेंट हम लोग छः लो। समूचा भारत उष्ण कटिबंध में है, तो देखिए समूचा भारत जो है ना ये उष्ण कटिबंध में नहीं है, समूचा भारत नहीं है, क्योंकि उष्ण कटिबंध, कटिबंध मतलब क्या होता है, देखिए जो विषुवत रेखा के आसपास जो एरिया है ना उसको बोलते हैं उष्ण कटिबंध, और ऊपर हम जाएगा तो शीतोष्ण, और सबसे ऊपर शीत कटिबंध। तो भारत जो है ना आधा उष्ण कटिबंध और आधा शीतोष्ण में आ जाता है। कर्क रेखा से नीचे उष्ण और कर्क रेखा से ऊपर शीतोष्ण हो जाता है, तो समूचा उष्ण नहीं कहा जा सकता है। अब साढ़े बरासी डिग्री जो है पूर्वी देश, देशांतर का उपयोग भारतीय मानक समय को निर्धारित करने के लिए किया जाता है, बिल्कुल किया जाता है। तो दो और चार ये सही लग रहा है, दो और दो और चार, दो और चार सही है, ठीक है। आगे जी ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है जी, दूसरा नंबर क्वेश्चन लिखा है क्या, देख सकते हैं, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत विश्व का कौन सा स्थान है? तो क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत देखा जाएगा तो कितने नंबर पे है क्षेत्रफल की दृष्टि से? तो भारत जो है सातवें नंबर पे है, छः गो इससे बड़ा है लो। तीसरा नंबर क्वेश्चन आइए, तीसरा नंबर क्वेश्चन है भारतवर्ष क्या भैया, तो भारतवर्ष आकार में, आकार में विश्व का, तो भारतवर्ष आकार में क्या है, तो विश्व का क्या भैया, तो विश्व का पांचवा बड़ा देश है, छठा है या सातवां, सातवां बड़ा देश है। और ये क्वेश्चन पूछा हुआ है, देख सकते हैं ये एमपी पीसीएस में, झारखंड पीएससी में, देख सकते हैं झारखंड पीएससी में, और ये क्वेश्चन पूछा हुआ है, ऐसा नहीं है कि नहीं पूछा हुआ। इस तरह जो है ना इस तरह बेहतर लगेगा। और ये अंतिम में आप लोग से एक विशेष बात करूंगा, आप लोग यहाँ तक आ चुके हैं तो लास्ट तक देखिएगा, कुछ आप लोग से जरूरी पॉइंट्स पूछना है। अब ये चौथे नंबर क्वेश्चन देखते लो,
है ना।
चौथा नंबर देखेंगे लोग, यह है भारत का क्षेत्रफल संसार के दो दशमलव चार परसेंट है, परंतु इसकी परंतु इसकी क्या भैया संपूर्ण मानव जाति सोलह प्रतिशत है। संपूर्ण सोलह परसेंट तो नहीं है, साढ़े सत्रह परसेंट है। संपूर्ण मानव जाति सत्रह परसेंट, संपूर्ण मानव जाति अठारह परसेंट या संपूर्ण मानव जाति अट्ठाईस प्रतिशत। तो इसमें से ऑप्शन नहीं दिया है कि इनमें से कोई नहीं, हालांकि ये क्वेश्चन पहले का है, उन्नीस सौ चौरानवे देख सकते हैं, ये नाइनटीन नाइन्टी फोर का है। तो उस समय जो है साढ़े सत्रह, ये सॉरी सॉरी सत्रह परसेंट हो जाएगा, ठीक है। तो साढ़े सत्रह परसेंट अभी भी सत्रह दशमलव पाँच है, तो ये सत्रह परसेंट हो सकता है, ठीक है। अब ये पाँचवें नंबर क्वेश्चन देखते हैं लो, क्वेश्चन नंबर पाँच, ये रहा क्वेश्चन नंबर पाँच, लिखा हुआ है क्या कि भारत वर्ष में लगभग कितने गांव हैं, बताइए। अब ये क्वेश्चन हम लोग अभी पढ़े लोग कि भारत में कितने गांव हैं, छः लाख तीस हज़ार के आसपास में था, कितना था, छः लाख नहीं, छः लाख तीस हज़ार नहीं, छः लाख से छः लाख तीस हज़ार से ज़्यादा था, है ना। एग्जैक्ट कितना हो जी, है ना, एग्जैक्ट हो जाएगा आप लोगों का छः लाख चालीस हज़ार, तीस हज़ार नहीं, छः लाख चालीस हज़ार नौ सौ बत्तीस, छः लाख चालीस हज़ार नौ सौ बत्तीस, इसलिए हो जाएगा इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो छः लाख चालीस हज़ार नौ सौ बत्तीस है भारत में टोटल गाँव। छः नंबर क्वेश्चन आएंगे तो लिखा हुआ क्या, निम्नलिखित निम्नलिखित जोड़ों में से कौन सा जोड़ा सही नहीं है, इसमें सही नहीं जोड़ा खोजना है। तो भारत का क्षेत्रफल जो है तीन दशमलव दो आठ मिलियन वर्ग किलोमीटर में, ये तो सही है। उसके बाद लिखा है कि भारत का अक्षांशीय विस्तार जो है आठ डिग्री चार मिनट उत्तर से सैंतीस डिग्री छः मिनट, तो ठीक है, अक्षांश उत्तर दोनों में है। भारत का भारत का रे, रेखांशीय विस्तार नहीं, देशांतरीय विस्तार, रेखांशीय नहीं गलती लिखा, देशांतरीय विस्तार है ना, देशांतरीय विस्तार जो है अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्व से लेकर संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्व तक, ये भी सही लग रहा है। भारत में राज्यों की संख्या छब्बीस नहीं, ये गलत है। अभी देखिए झारखंड पीसीएस में क्वेश्चन पूछा है दो हज़ार सोलह में, तो भारत में इतना आसान क्वेश्चन पूछा है, ठीक है। आगे जी, अब वो दो हज़ार सोलह में पूछा हुआ है। अगला लिखा हुआ है सात नंबर क्वेश्चन की भारत के लिए निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन असत्य है, तो असत्य खोजना है। विश्व का सातवां बड़ा देश है, बिल्कुल है। भारत जनसंख्या की दृष्टि से विश्व का दूसरा राष्ट्र है, जनसंख्या के मामला में भी दूसरा है, उस समय तो दूसरा ही था, चाइना के बाद दूसरे नंबर बता। इसकी भूमि सीमा का भूमि मतलब बॉर्डर लाइन जो है, स्थलीय सीमा रेखा पंद्रह हज़ार दो सौ, बिल्कुल पंद्रह हज़ार दो सौ है। डी नंबर जो लिखा है सर्वप्रथम सूर्योदय इसमें मिजोरम में होता है, नहीं मिजोरम नहीं भैया, अरुणाचल प्रदेश में होता है। सबसे पहले जो सूर्योदय होता है, सूरज मतलब पहले कहाँ उगता है, तो अरुणाचल प्रदेश में उगता है, तो यही वाला ऑप्शन गलती हो गया और खोज रहा था हम लोग का असत्य, यानी ये हम लोग का ऑप्शन नंबर डी होना चाहिए सही। आठ नंबर क्वेश्चन है जी, आठ नंबर क्वेश्चन, आठ नंबर क्वेश्चन होते लो। यहाँ से शुरू हो गया दूसरा टॉपिक भारत कर्क रेखा। इसका पहला नंबर क्वेश्चन देखेंगे तो लिखा हुआ है कि भारत का विस्तार जो है, भारत का विस्तार करा फिर से वही कि भारत का जो विस्तार है वो सैंतीस डिग्री सैंतीस सत्रह तिरपन से लेकर आठ आठ डिग्री छः मिनट अट्ठाईस, ये कौन सा हो जाएगा, तो इनमें से कोई नहीं लग रहा है, इनमें से सीधे सीधे दिख रहा है कोई नहीं, है ना। आ गया जी, नेक्स्ट देखेंगे लोग, भारत सिक्किम से गुजरने वाली अक्षांश रेखा जो है निम्न में से किस में से एक से गुजरती है, तो जो सिक्किम से गुजर रही है ना वो कहाँ से गुजरती है, राजस्थान। अभी जस्ट पढ़े लो, सिक्किम से गुजरने वाली जो अक्षांश रेखा वो कहाँ से गुजरेगी, तो राजस्थान से भी गुजरेगी।
लिखा हुआ जिस जिले में सत्तर डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा से गुजरती है वो जिला कौन सा है? अभी आप लोग पढ़े हैं कि वो जैसलमेर है राजस्थान का। इस हटा जी, अगला देखेंगे लोग यहाँ पर कर्क रेखा से, कर्क रेखा किस राज्य से होकर गुजरती है? तो कर्क रेखा जो गुजरती है किस राज्य से होकर गुजरती है? तो याद रखिए कर्क रेखा जो गुजरता है इसमें से बिहार से नहीं गुजरता है, उड़ीसा से नहीं, उत्तर प्रदेश से कर्क रेखा जो होता है उत्तर प्रदेश से नहीं गुजरता है, है ना। कर्क रेखा किस राज्य से होकर गुजरता है? तो बिहार से नहीं गुजरता है। अच्छा, यहाँ झारखंड दे दिया पहले क्वेश्चन है, इसीलिए इसीलिए तो कह रहा हूँ कि बिहार कैसे हो जाएगा। तो बिहार ये दिया हुआ, ध्यान से देखिए ये उन्नीस सौ नब्बे क्वेश्चन है, ध्यान से देखिए उन्नीस सौ नब्बे क्वेश्चन है। उस समय बिहार और झारखंड एक में था, इसीलिए ऑप्शन नंबर हो जाएगा ये सही। याद रखिएगा झारखंड होना चाहिए, झारखंड से गुजरता है, बिहार से नहीं। कर्क रेखा निम्नलिखित में से किन राज्यों से होकर गुजरती है? अब किन राज्यों से होकर गुजरती है कर्क रेखा? ध्यान से देखिए किन राज्यों से होकर गुजरता है। तो गुजरात से गुजरता है, छत्तीसगढ़ से गुजरता है, उत्तर प्रदेश से नहीं गुजरता है, झारखंड से गुजरता है। तो एक दो चार, एक दो चार देखिए किसमें है, एक दो चार पहला नंबर है, ठीक है। अगला जी कर्क रेखा गुजरती है, फिर कर्क रेखा किससे गुजरती है? तो कर्क रेखा जो मध्य प्रदेश से गुजरता है, त्रिपुरा से, मिजोरम से, इनमें से सभी, इनमें सभी हो जाएगा क्योंकि सभी से गुजरता है। नेक्स्ट दिया हुआ है कि कितने भारतीय प्रदेश से, कितने भारतीय प्रदेश से होकर कर्क रेखा गुजरती है? तो आठ प्रदेश से होकर गुजरती है, अभी पढ़े लो जस्ट। अगला क्वेश्चन, भारत का एक राज्य जिससे होकर कर्क रेखा गुजरती है, तो हिमाचल प्रदेश से नहीं, जम्मू कश्मीर नहीं, बिहार नहीं, झारखंड से होकर गुजरता है। अगला क्वेश्चन इस साइड में जी लिखा हुआ है कि निम्नलिखित में से किस राज्य से कर्क रेखा नहीं गुजरता है? तो त्रिपुरा से गुजरता है, उसके बाद से मणिपुर से नहीं गुजरता है, त्रिपुरा और मिजोरम से गुजरता है, ठीक है, मिजोरम से, ये मणिपुर से नहीं गुजरता है। अगला लिखा हुआ है कि निम्नलिखित कथनों में से निम्नलिखित नगरों में कौन कर्क रेखा से निकटतम दूरी पर स्थित है? मतलब सबसे नज़दीक है तो कौन सा? तो गांधीनगर, याद रखिएगा गुजरात का गांधीनगर जो है सबसे नज़दीक है, है ना। और ये देखिए कितना एग्जाम पूछा है, यूपी पीसीएस में, यूपी लोअर सब सब इंस्पेक्टर वाला स्पेशल वाला में, और वह यूपी पीसीएस वाला पूछा है, बहुत सारे एग्जाम में पूछा है। आठ नंबर देखिए क्या लिखा हुआ है, निम्नलिखित नगरों में से कौन सा कर्क रेखा का सबसे निकट है? तो कौन सा निकट है? इसमें से जो है कोलकाता सबसे नज़दीक है। उसके बाद लिखा है निम्नलिखित कौन सा महत्वपूर्ण अक्षांश से भारत को दो बराबर भागों में बांटती है? तो साढ़े तेईस डिग्री वाला, साढ़े तेईस डिग्री वाला दक्षिण या उत्तर बताइए कौन सा हो जाएगा? साढ़े तेईस डिग्री उत्तर हो जाएगा, याद रखिएगा साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ साइड वाला। नेक्स्ट यहाँ लिखा है क्या कि निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय राज्य कर्क रेखा के उत्तर में स्थित है? यानी राज्य जो है कर्क रेखा के उत्तर साइड में है। कर्क रेखा के उत्तर में कौन सा हो जाएगा? तो याद रखिएगा मणिपुर हो जाएगा। कौन सा? मणिपुर, क्योंकि मणिपुर ऊपर में, मिजोरम नीचे है।
जून माह में निम्नलिखित स्थानों में से कहाँ दिन की अवधि अधिकतम होगी? तो जो दिन की अवधि अधिकतम होगी वो हैदराबाद तो नीचे होगी, अब भोपाल, चेन्नई सब नीचे, दिल्ली में अधिक होगी, क्योंकि जून माह के समय में सूरज जो है ऊपर चला जाता है। क्योंकि देखिए जून में रहता है सूरज यहाँ पर कर्क रेखा के पास में इक्कीस जून को सबसे बड़ा दिन, और फिर वापस तीन महीने बाद सितंबर पहुँचता है कहाँ पर, ये विषुवत रेखा पर, फिर तीन महीने बाद चला जाता है मकर रेखा पर, जबकि दिसंबर में फिर वापस इसी तरह घूमते रहता है। आगे जी, निम्नलिखित में से कौन सा शहर कर्क रेखा के सबसे निकटतम है? तो इसमें से कौन सा है? तो जबलपुर है, याद रखिएगा। नेक्स्ट नेक्स्ट लिखा है कि निम्नलिखित में से कौन सी नदी कर्क रेखा को दो बार काटती है? तो याद रखिएगा माही नदी है जो कर्क रेखा को दो बार काटती है, एकदम याद कर लीजिएगा, माही नदी कर्क रेखा को दो बार काटती है। और ये सब क्वेश्चन जो है किसी न किसी एग्जाम में पूछा हुआ है, इसीलिए मैं इसको करा रहा हूँ। अगला क्वेश्चन है जी, अब मानक मानक समय से देखेंगे लो, दिशांतर रेखा से यानी, और ये जो इसमें लिखा हुआ है ना इसको पढ़ने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मैं वही चीज़ें मैं पढ़ा चुका हूँ, फिर दोबारा कितना बार पढ़ाई पढ़िएगा आप लोग, है ना। हालांकि नोट्स मैं अवेलेबल करा दूंगा, वहाँ से आप लोग पढ़ने के लिए चाहिए तो पढ़ सकते हैं। यहाँ आ जाइए, जब एक जब भारतीय मानक समय के के यमोत्तर पर अर्धरात्रि है, एक स्थान पर सुबह का छः बजता है, तो वह उस स्थान की अवस्थिति जिस यमनोत्तर पर है वह वह मतलब कौन सी कितना डिग्री है। तो भारतीय समय रेखा की जब बात कर रहा तभी बताया कि जो समय रेखा जस्ट उसके पीछे वाला साढ़े बिरासी साढ़े बहत्तर डिग्री, बिरासी बोल रहा हूँ, साढ़े बहत्तर डिग्री वाला होगा, ठीक है। यानी सामने अगर बिरासी डिग्री है तो इसके पीछे वाला जो है साढ़े बहत्तर डिग्री है। नेक्स्ट, यहाँ जी, गुजरात के सबसे पश्चिमी गांव और अरुणाचल प्रदेश के सबसे पूर्वी छोर में कितने बीच का अंतर? जब मैं बोला कि अरुणाचल प्रदेश और गुजरात जब भी वर्ड आ जाएगा तो दो घंटे का अंतर होगा, सीधा सीधी मार देना है बिना कुछ समझे। अब निम्न कथनों में से विचार कीजिए, जबलपुर के देशांतर रेखा है ना क्या है, तो इंदौर एवं भोपाल के देशांतर रेखाओं के के बीच में है, तो जबलपुर का देशांतर रेखा नहीं, जबलपुर का देशांतर रेखा इंदौर और भोपाल से नहीं होगा। दूसरा लिखा है औरंगाबाद का अक्षांश बड़ोदरा एवं पुणे के है, तो ये तो अभी जस्ट पढ़े आप लोग। औरंगाबाद का जो अक्षांश रेखा था, यानी एक ही अक्षांश रेखा पर औरंगाबाद है, बड़ोदरा है और पुणे है। बेंगलोर की अवस्थिति चेन्नई की तुलना में दक्षिण है, तो ये अभी जस्ट पढ़े लो कि बेंगलोर जो है ना वो नीचे है चेन्नई से, तो दो और तीन सही हो जाएगा। अगला जी, अभी तक क्वेश्चन पढ़े होंगे तो अब अब सही सही बन रहा होगा कि नहीं बन रहा होगा, मजा आ रहा है कि नहीं बनाने में। नेक्स्ट है जी पाँच नंबर क्वेश्चन, यदि भारतीय मानक समय रेखा के अनुसार दस बजे हो तो बानवे डिग्री पर पूर्वी देशांतर शिलोंग में कितना समय होगा? तो देखिए साढ़े बिरासी डिग्री हम लोग का समय रेखा और बानवे की बात कर रहा है, यानी कि लगभग साढ़े नौ डिग्री, तो बढ़िएगा तो कितना डिग्री हो जाएगा, अड़तीस मिनट, अड़तीस मिनट और एक्स्ट्रा हो जाएगा, तो दस मतलब दस बज के अड़तीस मिनट हो रहा है।
आ गया जी। यदि भारतीय समय रेखा यमोत्तर पर यमोत्तर यमोत्तर के पर मध्यान्ह है, यानी उसी समय रेखा पर है, तो 120 डिग्री पूर्वी देशांतर की तरफ बढ़ेंगे तो उस समय कितना समय हो जाएगा? हाँ, तो कितना समय हो जाएगा? तो याद रखिएगा साढ़े सत्रह बजेगा, ठीक है, सत्रह मतलब पाँच बज के तीस मिनट है, सत्रह तीस बोल रहा है तो पाँच बज के तीस मिनट आ गया जी। भारतीय मानक समय रेखा की यमोत्तर नहीं गुजरती है, तो भारतीय समय रेखा जो होती है वो नहीं गुजरता, महाराष्ट्र से नहीं गुजरता, इसको भी पढ़े अभी। अगला जी यहाँ पर देखिए, भारतीय समय रेखा साढ़े बिरासी डिग्री किस से नगर से होकर गुजरती है? तो कौन से नगर से गुजरती है? तो इलाहाबाद से, इलाहाबाद के नैनी से होकर गुजरती है। अगला लिखा है, निम्नलिखित में से कौन सा देशांतर, कौन सा भारत की प्रमाणित मध्याह्न रेखा है? तो साढ़े बिरासी डिग्री तो होना चाहिए, लेकिन साढ़े बिरासी एक ही जगह दिया, साढ़े बिरासी डिग्री, और यह पूरब देखा, याद रखिए पश्चिम रहता तो गलती हो जाता, साढ़े बिरासी डिग्री पूर्व में। नेक्स्ट है जी, भारतीय समय रेखा यानी कि आई एस टी भारतीय मानक समय रेखा निम्नलिखित कथनों में से किसके समीप पे, किसके समीप से लिया जाता है? तो किसके समीप पे? तो इलाहाबाद के नैनी के समीप एकदम। उसके बाद लिखा है भारतीय मानक समय रेखा I S T Greenwich मध्य जो जी एम टी है उससे उसमें कितना अंतर है, तो मतलब कितना भारत आ गया, तो साढ़े बाईस साढ़े पाँच डिग्री प्लस में है। याद रखिए यहाँ माइनस लिखा है, माइनस नहीं प्लस होगा, साढ़े पाँच डिग्री क्या है तो प्लस में है, ठीक है। और ये देखिए BPSC में पूछा है 2001 में, झारखंड पीसीएस में पूछा है, बहुत बार क्वेश्चन पूछा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यदि अरुणाचल प्रदेश में, अरुणाचल प्रदेश के उस क्या है तीरप में पाँच बजे हैं तो गुजरात के कांडला में, तो फिर अरुणाचल प्रदेश और गुजरात आ गया। जैसे अरुणाचल प्रदेश गुजरात आएगा तो याद रखिएगा दो घंटे का अंतर हो जाएगा। यदि अरुणाचल प्रदेश पाँच बज रहा है तो गुजरात में क्या होगा, या क्या बजेगा, पाँच छः सात बजेगा, दो घंटे के अंतर किधर गया सात, ऑप्शन नंबर यहाँ पर सात, ठीक है, सात होगा। अगला क्वेश्चन लिखा, निम्नलिखित में से कौन सा शहर दिल्ली के सबसे क्या है तो सबसे समीप देशांतर पर स्थित है? तो दिल्ली के आ, दिल, दिल्ली के सबसे समीप कौन से देशांतर से है? तो ये हो जाएगा बेंगलुरु। अगला क्वेश्चन, अब ये दूरस्थ बिंदु पर देखेंगे लोग, इसको भी देख लीजिए यहाँ पे जी। भारतीय दूरस्थ बिंदु कौन सा है, सबसे दूर बिंदु भारत में, और किस दिशा में कह रहा है? भारतीय दूरस्थ दक्षिणी बिंदु कह रहा है, तो दक्षिण साइड में कौन सा हो जाएगा? तो दक्षिण साइड में है, है ना, कौन सा हो जाएगा? इंदिरा पॉइंट। क्या है? इंदिरा पॉइंट, याद रखिए। और कन्याकुमारी तो ये तो मुख्य भूमिका है सबसे, इंदिरा पॉइंट है दक्षिणी बिंदु, ठीक है, सबसे दूरस्थ मतलब दूर से भी दूर, ये हो गया सबसे दूर वाले बिंदु, और दूरस्थ बिंदु यानी सबसे नीचे वाली। भारत की दक्षिणी बिंदु कौन सी है? तो भारत के दक्षिणी बिंदु कहा जाएगा तो ये कौन सा है? दक्षिणतम, वही दक्षिणतम का रहा है, दक्षिणतम यानी सबसे नीचे वाला, तो ग्रेट निकोबार जो है ना उसका है, ग्रेट निकोबार सबसे नीचे वाला होता है वो है। अगला क्वेश्चन है जी, लिखा हुआ है कि भारत का सुदूर दक्षिण में इंदिरा पॉइंट, जो दक्षिण में एकदम इंदिरा पॉइंट है, निम्नलिखित में से कहाँ स्थित है? तो इंदिरा पॉइंट कहाँ है? वो बड़ा निकोबार में है। कहाँ है? बड़ा निकोबार यानी ग्रेट निकोबार पे। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा हुआ है कि भारत के भारत के राज्यों में निम्नलिखित में से कौन सा एक युग में जो है सही सबसे, कौन से युग में सबसे पूर्वी और सबसे पश्चिम राज्य में इंगित करता है? तो सबसे पूर्व जाएंगे तो अरुणाचल प्रदेश और सबसे पश्चिम जो है वो गुजरात, किधर गया? अरुणाचल प्रदेश और गुजरात, अरुणाचल प्रदेश और गुजरात है ना। नेक्स्ट यहाँ क्वेश्चन अरुणाचल प्रदेश गुजरात। अगला जी, भारत का दक्षिणी सुदूर बिंदु, अब ये सुदूर पश्चिमी बिंदु, सॉरी दक्षिण में बोल रहा हूँ, पश्चिमी बिंदु कह रहा है, पश्चिम साइड में यानी इस साइड में ये क्या, तो गौर माता जैसे राजस्थान का किधर गया, सॉरी राजस्थान बोल रहा हूँ, गुजरात का, गुजरात का गौर माता या गोहर माता, तो अड़सठ डिग्री सात मिनट पश्चिम साइड में, नहीं पूरब साइड में, या देखिए यहाँ कन्फ्यूजन दे दिया ना, अड़सठ डिग्री सात मिनट क्या पश्चिम होगा? नहीं, ये पश्चिम वाला तो यही कर दिए, पश्चिम वाला ऐसे ही कर दीजिए। अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्व होगा। अब राजस्थान की गुजरात, तो गुजरात होगा, और वो जगह देता ना तो हो जाता गौर माता या गुहार माता जगह, मतलब सबसे दक्षिण बिंदु की बात कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है जी, निम्नलिखित निम्न में से प्रमुख भारतीय भारतीय नगरों में से कौन सा एक सबसे अधिक पूर्व की ओर अवस्थित है, यानी सबसे पूर्व कह रहा है, तो सबसे पूर्व में कौन सा जगह है? तो सबसे पूर्व में अगर देखा जाएगा तो हैदराबाद, भोपाल, बेंगलुरु या लखनऊ, तो लखनऊ सबसे पूर्व में, क्योंकि हैदराबाद इधर हो जाएगा, भोपाल, बेंगलुरु ये सब इस साइड में जाएगा, उत्तर प्रदेश के लखनऊ जो बीच में है तो इधर हो जाता है, सबसे पूर्व में लखनऊ जाएगा इस ऑप्शन के अनुसार से। अगला क्वेश्चन, अब सीमावर्ती देश को देख लेंगे बॉर्डर लाइन पे कौन कौन सीमावर्ती देश के हिसाब से है। तो देखिए बांग्लादेश का जो है ये चार हज़ार छियानवे किलोमीटर का दूरी है, चाइना है सेकंड नंबर पर तीन हज़ार छः सौ अट्ठासी, पाकिस्तान तीन हज़ार तीन सौ तेईस, नेपाल एक सौ एक हज़ार सात सौ इक्यावन, म्यांमार जो है एक हज़ार छः सौ एक हज़ार छः सौ तैंतालीस और भूटान जो है छः सौ निन्यानवे और अफगानिस्तान जो है एक सौ दो यानी एक सौ छः जो किलोमीटर है। लेकिन अगर क्वेश्चन पूछ दे कि अफगानिस्तान को हटाकर अब जो है भारत का सबसे कम सीमा रेखा वाला देश कौन सा है, तो याद रखिएगा भूटान। मोस्टली लोगों को कन्फ्यूजन हो जाता है कि भूटान जो है आ, मतलब नेपाल होगा, तो नेपाल नहीं, नेपाल बड़ा है, भूटान छोटा है। और देखिए भूटान से कौन कौन राज्य सटे हुए, तो सिक्किम, पश्चिम बंगाल, असम, अरुणाचल प्रदेश। म्यांमार से अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम। और ये क्वेश्चन खूब पूछता है ना, इधर भी देख लीजिए इसको। नेपाल से उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल, सिक्किम। पाकिस्तान से लद्दाख है, जम्मू कश्मीर है, पंजाब, राजस्थान, गुजरात। और ये लद्दाख और जम्मू कश्मीर को अब केंद्र शासित कर लेंगे। उस तरह चाइना से, चाइना में एक यूट्यूब के लद्दाख, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम भी है, अरुणाचल प्रदेश भी है, ठीक है। उसके बाद बांग्लादेश देख लीजिए, बांग्लादेश के साथ कौन कौन है, तो पश्चिम बंगाल है, असम है, मेघालय है, त्रिपुरा है, मिजोरम है। ये सब क्या है, बांग्लादेश से सटे हुए राज्य हैं। नेक्स्ट है जी, यहाँ पे जी क्वेश्चन कह रहा है क्या, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। असम भूटान तथा बांग्लादेश की सीमाओं से लगा हुआ है। असम, असम जो है भूटान और बांग्लादेश की सीमाओं से लगा हुआ है। तो असम जो है भूटान से भी और बांग्लादेश की सीमा से भी लगा हुआ है ना। किस किस से लगा हुआ है? बांग्लादेश से भी और भूटान से भी लगा हुआ है। दूसरा नंबर लिखा हुआ है कि पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल क्या है भैया? पश्चिम बंगाल जो है भूटान तथा बांग्लादेश सीमाओं से लगा हुआ है। तो जो पश्चिम बंगाल है भूटान से भी है और बांग्लादेश, बांग्ला, पश्चिम बंगाल जो है भूटान और नेपाल से भी है, ठीक है। और ये बांग्लादेश से भी लगा हुआ है, तो भूटान से तो है ही, नेपाल से भी सटा हुआ है ही है पश्चिम बंगाल। और तो ये भी सही, ये भी सही। तीसरा नंबर क्या लिखा है? मिजोरम जो है बांग्लादेश तथा, यानी मिजोरम इस साइड में मिजोरम जो है नीचे में मिजो जो है बांग्लादेश के साथ, ठीक है, म्यांमार के साथ, ये भी ठीक है। तो ऑप्शन नंबर एक दो तीन तीनों सही हो जाना चाहिए। आगे जी, निम्नलिखित में से किस राज्य की सीमा बांग्लादेश से नहीं लगती है? बांग्लादेश से किसका सीमा नहीं लगता है बताइए? बांग्लादेश के साथ किसकी सीमा नहीं लगती है? तो क्या मेघालय का नहीं लगता है? और देख सकते हैं ये किन किन एग्जाम क्वेश्चन पूछा है, देखिएगा ध्यान से तो आपको दिखेगा। यूपी पीसीएस में, यूपी लोअर में, यूपी यूपी पीएससी, फिर 2002 में, 4 में, 2007 में, बहुत सारे एग्जाम पूछा हुआ है, ठीक है। तो ये मेघालय नहीं है, बांग्लादेश की सीमा नहीं लगती है, है ना, कि ये मणिपुर की नहीं लगती है, किसके साथ कौन सा नहीं होगा? तो यहाँ हो जाएगा मणिपुर जो है ये बांग्लादेश के साथ नहीं है, क्योंकि मणिपुर पूरा इधर हो जाएगा, ठीक है। मणिपुर ये अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर ये इस साइड में आ जाएगा। उसके बाद जो है मिजोरम ये बांग्लादेश से सट जाता है, फिर मेघालय ये भी सटता है, त्रिपुरा है ये भी सटता है बांग्लादेश से, लेकिन मणिपुर जो है थोड़ा सा ऊपर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य बांग्लादेश से अपनी सीमा नहीं बनाता है? तो ये बांग्लादेश से फिर नहीं बनाता है कौन सा? तो असम जो है, असम है, मेघालय है, असम जो है मेघालय है, नागालैंड ऊपर हो जाए क्योंकि मणिपुर से ऊपर तो नागालैंड ही है ना, तो नागालैंड नहीं होगा किसके साथ? बांग्लादेश के साथ। यहाँ देखिए बांग्लादेश की सीमा से लगे भारत के राज्य हैं, बांग्लादेश से सीमा से लगे राज्य कौन सा है? तो बांग्लादेश से मेघालय सटता है, असम, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा ये सब सटा हुआ है। नेक्स्ट किधर गया? यहाँ जी, यहाँ कह रहा है क्या, निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य की सीमा भूटान राष्ट्र के साथ नहीं मिलती है? तो कह रहा है कि भूटान के साथ नहीं है, तो कौन सा नहीं है? तो सिक्किम तो होगा, अरुणाचल प्रदेश भी होगा, पश्चिम बंगाल भी है, लेकिन ये मेघालय नहीं है जो कि भूटान के साथ नहीं है, क्योंकि मेघालय के बीच में आ जाता है ये, आसाम आ जाता है। अगला क्वेश्चन है जी, निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय राज्य भूटान के साथ सीमा साझा नहीं करता? मतलब किसके साथ फिर सीमा नहीं है? तो बिहार का नहीं है, भूटान तो बहुत आगे हो गया हम लोग से।
अगला क्वेश्चन, सात नवंबर उन्नीस सौ सात नंबर क्वेश्चन है, सॉरी, नवंबर उन्नीस सौ अंठानवे में भारत और पाकिस्तान के बीच से सम्मिश्र संवाद प्रक्रिया में तीन विवादग्रस्त मुद्दे पर, जो कि नीचे एक दो तीन पर सूचीबद्ध है, विचार विमर्श हुआ था। विवाद विवादग्रस्त मुद्दे है, कौन कौन सा मुद्दा है भैया? तो इसमें कह रहे हैं कौन कौन सा मुद्दा है, इन मुद्दों को देखते हैं लोग। सैन्य दलों का विनियोजन, सीमा विवाद का निपटारा, नदी जल का बंटवारा, नदी जल का बंटवारा। अब यहाँ आप यहाँ अच्छा मैप के हिसाब से दिया हुआ, ये ये आई ए एस एग्जाम ही किसी ना किसी पूछा होगा। आई ए एस एग्जाम मुझे लगा था किसी आई ए एस एग्जाम पूछेगा, क्योंकि इस मैप वाला क्वेश्चन उसी तरह का आई ए एस एग्जाम ही पूछता है, ठीक है। तो ये मैप से दे दिया है और मैप से पूछ रहा है कि ये कौन कौन सा मामला जो है किस तरह की मामला है। तो कह रहा है कि ए वाला जो है, है ना, यहाँ कह रहा है कि मानचित्र में जो ए दिख रहा है, यानी ए कहाँ दिख रहा है, यहाँ दिख रहा है, ये कौन सी मामला आपको लग रही है? तो ये जो ए वाली जो मामला लग रही है हम लोग को, ए वाला, ये लग रहा है है ना सीमा विवाद का निपटारा था, सीमा विवाद का निपटारा। और बी वाला जो मामला है, ये बी वाला, ये कौन सा मामला है? तो बी वाला जो है सैन्य दल वियोजन वाला मामला, और जो सी वाला है ये नदी जल वाला बंटवारा मामला था। आ गया जी। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन से भारतीय राज्य की अधिकतम सीमा म्यांमार से स्पर्श करती है? तो म्यांमार से सबसे अधिकतर जो है कौन सा है? तो अरुणाचल प्रदेश है, म्यांमार से सबसे ज़्यादा सीमा साझा कर रही है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से भारत में भारत के किस राज्य की सीमा म्यांमार से उभयनिष्ठ नहीं है? तो कौन सा नहीं है म्यांमार के साथ जो है सीमा जिसका नहीं है वो असम का है। भारत के निम्नलिखित राज्यों के समूह में से कौन सा समूह पाकिस्तान, कौन सा समूह पाकिस्तान से सीमा बनाता है? तो पाकिस्तान की सीमा कौन कौन बनाता है? तो राज्य के पूछ रहा है, तो राज्य में पंजाब पाकिस्तान के सीमा समूह का सीमा बनाता है, तो पंजाब, हरियाणा नहीं होगा, पंजाब, पंजाब हो जाएगा। जम्मू कश्मीर पहले था, राजस्थान अभी भी है, और गुजरात ये भी, तो ये सब क्या हो जाएगा पाकिस्तान के साथ सीमा करते। अब देगा ना तो राज्य और यूटी दोनों लिखना हुआ दे देगा, तब ये ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला दिया है कि नेपाल के पड़ोसी भारतीय राज्यों का युग्म है। नेपाल के पड़ोसी भारतीय राज्यों का युग्म, तो नेपाल का जो पड़ोसी है वो कौन सा है? तो सिक्किम और बिहार, ठीक है। निम्नलिखित में से किस देश की भारत के साथ लंबी स्थलीय सीमा है? तो बांग्लादेश के साथ है, अभी पढ़े लो जस्ट चार हज़ार छियानवे किलोमीटर की दूरी है बांग्लादेश के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाइए, भारत और पाकिस्तान के बीच में सीमा निर्धारण की गई है, तो कौन सा? रेड क्लिफ लाइन जो सत्रह सत्रह अगस्त और उन्नीस सौ सैंतालीस में किया गया। अगला क्वेश्चन है जी, रेड क्लिफ सीमा, रेड क्लिफ रेखा किस कौन सी है? मतलब रेड रेड क्लिफ रेखा कौन सी है? तो कौन सी रेखा है? तो याद रखिए भारत और पाकिस्तान के बीच में खींची गई सीमा रेखा है जो सत्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को खींचा गया था, है ना, रेड क्लिफ द्वारा। डुरंड लाइन जो है किसके किसके साथ भारत की सीमा निर्धारित करती है? तो डुरंड लाइन पहले अफगानिस्तान के साथ निर्धारित करती थी, हालांकि ये जगह मैं बता चुका कि इसको पाकिस्तान जो है खा गया है, कब्जा कर लिया, इसीलिए अब नहीं है।
सोलह नंबर क्वेश्चन कहेंगे तो भारत तथा पाकिस्तान के मध्य सीमा रेखा एक उदाहरण है। तो सीमा रेखा एक उदाहरण क्या है? तो अध्यारोपित सीमा है, है ना। क्या है? तो अध्यारोपित सीमा है भारत और पाकिस्तान के बीच, मतलब कि टेम्प्रोरी लाइन है पूरी तरह से, क्योंकि ये तो आ, भारत और पाकिस्तान के मध्य में जो ये नया लाइन खींचा गया है वह अध्यारोपित लाइन है। क्या है? अध्यारोपित लाइन है। आगे जी कह रहा है कि अध्यारोपित, यहाँ देखिए अध्यारोपित मतलब क्या होता है? अध्यारोपित सीमा एक ऐसी सीमा होती है जो किसी बाह्य शक्ति द्वारा आरोपित की जाती है। उन्नीस सौ सैंतालीस में यानी दूसर कोनो बॉर्डर लाइन बनाया भारत और ये पाकिस्तान का। उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में भारत और पाकिस्तान के ने ग्रेट ब्रिटेन द्वारा अध्यारोपित सीमा को साझा किया था। तो यानी अपनी बॉर्डर लाइन को खुद से नहीं, है ना, आपस में दोनों देश मिल के नहीं, तीसरा कोई आके, है ना, अध्यारोपित मतलब कोनो दूस, दूसरा गुणा की वजह से आरोपित किया गया है, दूसरा कोई आरोपित किया है, मतलब दूसरा कोई इस सीमा रेखा को बनाया है, तो ब्रिटेन ही बनाया था ना। अगला क्वेश्चन, भारत और चीन की उत्तर पूर्वी सीमा का सीमांकन कौन सी रेखा करता है? तो भारत और चीन के बीच में मैकमोहन लाइन है जो कि अरुणाचल प्रदेश साइड में है। अगला क्वेश्चन, मैकमोहन सीमा रेखा कौन रेखा बनाती है? भारत और चाइना के बीच में बॉर्डर लाइन है। किसके द्वारा भारत श्रीलंका से अलग होता है? तो पाक जल संधि, मन्नार की खाड़ी, ये सब चीज़ें है, पाक जल संधि। अगला क्वेश्चन लिखा है कि भारत के किस प्रदेश की सीमा तीन देशों के क्रमशः नेपाल, भूटान और चीन, यानी तीनों से लगता है, नेपालों से, भूटानों से और चीन से, तो हो जाएगा सिक्किम, क्योंकि सिक्किम जो ऐसे है ना, इधर हो जाता है नेपाल, इधर हो जाता है भूटान और ऊपर में चाइना से लगता है, तीनों से लगता है, ये सिक्किम है। भारत के निम्नलिखित राज्यों में से कौन किसके तीन तरफ अंतर्राष्ट्रीय सीमाएं है? वही है, तीन तरफ अंतर्राष्ट्रीय सीमाएं हैं। तो भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किसके तीन तरफ अंतर्राष्ट्रीय सीमा है, यानी जो वैसा राज्य जो तीन ही तरफ से इंटरनेशनल बॉर्डर से है, तो सिक्किम भी हो जाएगा, सिक्किम ऑप्शन में नहीं दिया तो त्रिपुरा हो जाएगा। भारत का अपने पड़ोसी देशों के मध्य अंतर्राष्ट्रीय सीमा के विस्तार का आरोही क्रम है, यानी सबसे बड़ा आरोही मतलब होता है कि छोटका से बड़का बड़का, और आरोही मतलब होता है सबसे बड़का तब छोटा। तो यहाँ बढ़ते क्रम, आरोही मतलब बढ़ते क्रम, तो बढ़ते क्रम में बैठाना है। तो पहले हो जाएगा सबसे छोटा नेपाल, नेपाल के बाद हो जाएगा पाकिस्तान, चीन और बांग्लादेश, ठीक है, यही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो ये हो गया टॉपिक कंप्लीट। दूसरा चैप्टर जब हम लोग पढ़ा जाएगा भौतिक विभाजन, यानी कि बिहार बोर्ड का, उसके बाद वन लाइनर पढ़ लिया जाएगा, मेरे नोट्स वाला से पढ़ लीजिएगा लोग, फिर यहाँ एमसीक्यू लगा लीजिएगा, इस तरह चैप्टर हो जाएगा पूरी तरह से कंप्लीट। देखिए डेट बढ़ गया आप लोगों का, इसीलिए मैं चाहता हूँ कि उस चीज़ों को खूब डिटेल से पढ़ाया जाए। वो क्या हो रहा था ना कि पूरी ज़बरदस्त वो मैराथन क्लास जो है वो उसको एक साथ आठ दस चैप्टर पढ़िए, है ना, वो ज़्यादा फास्ट हो जाता है, है ना।
तो ये वाला क्लास बेहतर लग रहा है, या आप चाह रहे हैं कि उसी तरह सिर्फ पे SCERT पढ़ाया जाए, या ये तीनों मिक्स करके पढ़ा रहा हूँ, यानी एक ही क्लास में आपका चैप्टर कंप्लीट, वहीं ऑन the spot आप नोट्स पढ़ लिए, वहीं पर सामने सामने आप इसका वन लाइनर पढ़ लिए घटना चक्र का, और ऑन the spot आपने क्वेश्चन लगा के इतना चेक कर लिया कि कितना पढ़े कितना याद रहा। ये तरीका बेस्ट है, या सिर्फ आप लोग को बुक पढ़ा दूँ वही आपको चाहिए, बता दीजिए। क्योंकि ये जो तरीका है ना, इस तरीका से मैं जो TRE 4 वालों के लिए फाउंडेशन बैच मैं लेके आऊँगा, वो जल्द मैं शुरू करने वाला हूँ। क्योंकि मैं सोच रहा था कि एग्ज़ाम जो है हो सकता है आप लोग का 10 से हो जाए, जो कि डेट बढ़ गया तो काफ़ी डिले हो रहा है, और वहाँ पर अगला एग्ज़ाम जो है उसका अभी तक जो टाइम है वो फिक्स करके रखा हुआ है। तो मैं चाह रहा हूँ कि जल्दी से जल्दी एक नया बैच लॉन्च किया जाए जिसमें TRE 4 को शुरू से पढ़ाया जाए, चैप्टर को इसी तरीके से मैं पढ़ाऊँगा चैप्टर को। कैसा लगा क्लास? मैं इस क्लास को मैं चेक करना चाहता था कि आप सबको पसंद आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अगर आप सभी को बेहतर लग रहा है तो ज़रूर लिखिएगा कि कंटिन्यू पार्ट 2। तो दूसरे चैप्टर जो आएगा ना, दूसरा चैप्टर सेम इसी तरह सारा चीज़ करेगा। या आप चाह रहे हैं कि सिर्फ SCERT ही पढ़ा दूँ TRE 3 के लिए, तो आप लोग वो भी मैसेज कर सकते हैं कि only SCERT, only SCERT, तो SCERT को ही सिर्फ पढ़ा दूंगा। उससे क्या होगा कि आप किताब तो पढ़ लीजिएगा, समझ लीजिएगा, है ना, ये चीज़ें नहीं समझ आएगी। इससे क्या हो रहा है कि सामने सामने आपको ऑन the spot एक ही क्लास में सारी चीज़ें क्लियर हो जा रही है, कितना पढ़े कितना याद रहा, नोट्स वगैरह सारा चीज़। तो जिस भी तरह का आपको आपकी राय होगा, यहाँ तक आए होंगे तो एक लास्ट में जो मैसेज था यही कि आप अपनी सजेशन, अपनी राय ज़रूर दीजिएगा कि क्या करना है, इस वाले तरीके से पढ़ाया जाए या है ना सिर्फ SCERT पढ़ा दिया जाए, दोनों में से दोनों बचा सकते हैं। ये इसी तरीके से मैं हिस्ट्री भी लाना चाहता हूँ, है ना, और TRE 4 के लिए मैं पॉलिटिकल साइंस भी शुरू कर दूंगा। पॉलिटिकल साइंस मैं 6 क्लास से पढ़ाना शुरू कर दूंगा, 6 7 8 9 10 इसी तरह धीरे धीरे पढ़ाया जाएगा। 4 के लिए सिर्फ और सिर्फ उसका क्वेश्चन और मैराथन टाइप का सोच रहा हूँ कि आप लोगों को पढ़ा दूँ नोट्स वगैरह से। तो याद रखिएगा ये चीज़ें कैसा लगा आप सभी कमेंट करके जरूर बता सकते हैं। जिस भी तरह का, इसके अलावा जो कि जिस भी तरह का आप की राय होगी, सजेशन होगा, ज़रूर बताइएगा। और करंट अफेयर जो है, करंट अफेयर आएगा, मैं चाहता हूँ कि जितना लेट से है उससे पहले करंट अफेयर तो आप पढ़ते रहिए, देखते रहिए, जहाँ से भी आपको समय समय संभव मिले। जितना लेट से आएगा ना उतना ज़्यादा बेहतर होगा। करंट अफेयर है कि बहुत ज़्यादा दिन तक याद नहीं रहता करंट अफेयर। करंट अफेयर को एग्ज़ाम से पहले खूब देखिएगा, खूब देखिएगा और एग्ज़ाम जाके दे दीजिएगा, और ना उसके बाद करंट अफेयर ऑटोमेटिक गायब हो जाता है, ठीक है। तो अभी तो डेट बढ़ गया फिर से, इसी वजह से करंट अफेयर थोड़ा सा और डिले होगा, है ना। उसको बेहतर तरीका से लाऊंगा, पूरी तरह के एक एक करके उसमें छाट छाट के मेन जो जरूरी है, क्योंकि इंडिया और बिहार दोनों के एक साथ कंबाइंड लेके आऊँगा, है ना। चीज़ें कैसा लग रहा है कमेंट करके जरूर बता सकते हैं। और यहाँ तक आए होंगे तो जरूर कमेंट कीजिएगा, क्योंकि कमेंट कीजिएगा तभी समझ आएगा कि क्लास जो है सिर्फ SCERT लाया जाए, NCERT लाया जाए, है ना, या ये जैसे कमेंट करके ला रहा हूँ इस तरह का ये चीज़ें। तो उम्मीद कर रहा हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। फिर किसी दूसरी क्लास में मिलेगा, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, जय हिंद, जय भारत। और हाँ, लास्ट में जाते समय ये भी सुन लीजिए, EVS का नाइट में जो है PRT के लिए, अगर PRT के आपके जितने भी फ्रेंड होंगे या आप सभी अगर PRT वाले भी स्टूडेंट होंगे तो PRT के लिए EVS का पूरी तरह से संपूर्ण मैराथन लेके आने वाला हूँ, उसमें टोटल पढ़ा दूंगा।
रात में आएगा, नाइट में, यानी कि लगभग 9-10 बजे करीब वीडियो मैं डाल दूंगा। उसका मैं कम्युनिटी पोस्ट डाल दूंगा कि कब उसका वीडियो आ रहा है। आप सभी उसको जो है ज़रूर देखिएगा, पूरी फुल मैराथन होगा। उसमें ईवीएस तीसरा क्लास, चौथा क्लास, पांचवा क्लास जो पर्यावरण चलता है बिहार बोर्ड में, उसका मैं नोट्स खुद से बनाया हूँ, पर्सनल नोट्स बनाया हूँ, बहुत बेहतरीन तरीके से बनाया हूँ। उसके अलावा भी बहुत सारे नोट्स है, उस सबको मैं एक जगह आप, आपके पास पढ़ाऊँगा और बेहतर तरीके से क्लास आपको समझ आएगा। उम्मीद कर रहा हूँ कि ये भी वीडियो अच्छा लगेगा और आने वाली वीडियो के लिए आपकी इंतजार होगी। ईवीएस के लिए भी अगर ये बातें मेरी सुन रहे होंगे तो आप कमेंट करके जरूर लिखिएगा कि ईवीएस मैराथन, ईवीएस मैराथन लाया जाए, ठीक है, या ईवीएस मैराथन सिर्फ लिख दीजिएगा, समझ आ जाएगा कि आपने मेरी बात, बातों को पूरी तरह से सुन लिया। तो वीडियो को यहीं पर अंत किया जा रहा है। धन्यवाद, नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, जय हिंद, जय भारत।